हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों को देखने को मिलेगी। आज हम लोग यहाँ पर मध्यकालीन भारत है उसको कवर करेंगे। देखिए प्राचीन भारत है वो आप लोगों के लिए त्रिशा मैम के द्वारा दिया गया होगा, आप लोगों ने देखा होगा, काफ़ी मजा आया होगा उस क्लास को देखने के बाद। देखिए यहाँ पर मध्यकालीन भारत की अगर हम लोग बात करें तो मध्यकालीन भारत से वैसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स में इसका वेटेज काफ़ी कम देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इसको छोड़ दें, तो हम इसको भी अच्छे से कवर करेंगे। आप लोगों के लिए लगभग में ढाई से तीन घंटे की क्लास होगी, इसी में आप लोगों के लिए राजा बाबू बना देंगे, तो आप लोगों को परेशान नहीं होना है बिल्कुल भी। पेशेंस के साथ इन क्लासेस को देखिएगा। फिर आप लोगों की इसके बाद में लास्ट क्लास जो आपकी बचेगी वो आधुनिक भारत में बचेगी। फिर आप लोगों की देखिए आधुनिक भारत के बाद में आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको आराम से बैठ करके आप लोगों के लिए एमसीक्यूज लगानी है, टेस्ट सीरीज लगानी है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, रिवीजन करना है। आप लोगों के पास में फिर एक महीने का समय है, इस एक महीने के समय में आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करिए, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज लगाइए। तो हमने आपसे बोला था ना एक महीने पहले ही आप लोगों को फ्री कर देंगे, अभी एक महीने आप लोग आराम से बैठ करके जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। देखिए साइंस की आप लोगों को क्लास हम नहीं दिए, लेकिन साइंस से आप लोग जानते हैं कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आते हैं वो करंट से ही आते हैं। तो आप लोग साइंस के लिए ऐसा कर सकते हैं कि जो Vision 365 सर ने पढ़ाया है, शिवम सर ने, उसको क्लास को देख लीजिए और साथ में आपने जो एनसीईआरटी पढ़ के रखी होगी उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। ओके, देखिए साइंस, जो साइंस की क्लास है वो हम दे देते हैं, लेकिन साइंस के हमारे पास में नोट्स नहीं है, इस वजह से हम उसकी क्लास नहीं दे पाए। तो एक छोटा सा सब्जेक्ट है उसको आप लोग खुद से भी प्रिपेयर कर सकते हैं और सभी सब्जेक्टों पर इस तरह से maha marathan class दे रखी है, जाकर के देख लीजिए, जीरो टू हीरो आप लोग बन जाएंगे। सभी का लिंक है वो कमेंट बॉक्स में हम दे देंगे, वहां से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल पे विजिट करेंगे तो बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। मैं एक बार देख लेता हूँ कि क्लास रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो रही है। तो चलिए क्लास एकदम बढ़िया रिकॉर्ड हो रही है। चलिए हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। देखिए अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, ये थोड़ा सा यहाँ पर हौच पौच हो गया, कोई बात नहीं, परेशान मत होइएगा। देखिए अगर हम लोग बात करें अपने इतिहास की, किसकी, हिस्ट्री की अगर हम लोग बात करें तो इतिहास को हम तीन भागों में बांट करके देख सकते हैं। एक प्राचीन भारत देखने को मिलेगा, एक मध्यकालीन भारत देखने को मिलेगा, एक आधुनिक भारत देखने को मिलेगा। देखिए जो मध्यकालीन भारत है वो आप लोगों के लिए त्रिशा मैम के द्वारा पढ़ाया गया है, क्योंकि त्रिशा मैम ने ही आर्ट एंड कल्चर पढ़ाया था, इसी वजह से उनके लिए हम प्राचीन भारत भी दे दिए थे। ओके, तो देखिए ये चीज तो कवर हो गई है आप लोगों की। अब हम लोग कवर करते हैं मध्यकालीन भारत को। देखिए मध्यकालीन भारत को हम समानता तीन भागों में बांट करके देख सकते हैं। देखिए अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, देखिए 712 से लेकर के 1206 का जो समय होता है, ये समय होता है सामंती काल होता है। यहाँ पर छोटी-छोटी शक्तियां होती हैं वो उभर करके सामने आती हैं, इसी को हम राजपूत काल के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए इस समय क्या था, बिखराव हो गया था हमारे भारत में, जो छोटी-छोटी शक्तियां उभर करके जब आई थी तो एक केंद्रीकृत एक मजबूत शक्ति नहीं थी, इसी का लाभ उठा लिया बाह्य लोगों ने। तो बाह्य लोगों ने आकर के भारत में आकर के विभिन्न आक्रमण किए। इसमें देखिए अरबों का आक्रमण <clears throat> मोहम्मद बिन कासिम है, ये आक्रमण करता है कई बार और धन संपदा लूट करके भारत से बार बार जाता है। उसी तरह से मोहम्मद गज, मोहम्मद गजनबी है, तो मोहम्मद गजनबी भी आता है और लगभग में सत्रह रेड मारता है भारत में आकर के और बहुत धन संपदा लूट लूट करके ये भी चला जाता है, ईरान से होता है। और इसी तरह से ईरानी तुरानी ग्रुप के भी, जैसे कि मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी आता है और ये भी बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण युद्ध लड़ता है। इसी के साथ में आता है ऐबक, जो ऐबक होता है फिर वो दिल्ली सल्तनत की स्थापना करता है, उसकी नींव डालता है भारत के अंदर। तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा कि दूसरा काल शुरू होता है 1206 से लेकर के 1526 तक का, ये दिल्ली सल्तनत आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद में मुगल काल आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए दिल्ली सल्तनत में कुछ यहाँ पर वंश देखने को मिलेंगे, जैसे गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश। ओके, फिर उसके बाद में यहाँ पर मुगल काल आ जाता है। मुगल काल में आप लोग देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा साइड से हट जाता हूँ, आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे कि बाबर होता है, हुमायूं होता है। फिर हुमायूं का इतना किस्मत बेचारे का बेकार होता है, इतना किस्मत बेकार होता है, अभी इसके बारे में बताएंगे आप लोगों को भी तरस आएगा हुमायूं के ऊपर, यार इसकी किस्मत कैसी थी। हुमायूं आता है तो इसे जो शेरशाह सूरी होता है वो हरा देता है, तो बेचारे हुमायूं को फिर लताड़ करके भगा देता है। कुछ दिनों के लिए हुमायूं को बाहर जाना पड़ता है। फिर से वो अपनी इस शक्ति को मजबूत मजबूत करता है, इकट्ठा करता है लोगों के लिए, फिर से भारत में आक्रमण करके अपना शासन प्राप्त करता है। लेकिन एक साल ही शासन कर पाता है बेचारे की, फिर मृत्यु हो जाती है। मृत्यु भी ऐसी होती है कि बड़ी बुरी मृत्यु होती है, वो भी हम लोग देखेंगे। ऐसा नहीं युद्ध के जो रण क्षेत्र में अगर मृत्यु होती है तो भाई उसको सराहना दिया जाता है, इनकी जो मृत्यु हो जाती है वो ऐसी एक पुस्तकालय में हो जाती है, बोले कि यार बड़ा गजब हो गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर इसके बाद में देखिए फिर आता है अकबर आता है, जहांगीर आता है, फिर शाहजहां, फिर औरंगजेब। देखिए आप लोगों के लिए शाहजहां से, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो आगमन इसी समय हो जाता है, फिर हम लोग जो शाहजहां है, जहांगीर है, शाहजहां है, औरंगजेब है, इसके बारे में हम लोग आधुनिक भारत में देखेंगे, क्योंकि वहां पर पृष्ठभूमि के रूप में, रेफरेंस के रूप में इनका उपयोग होता है, तो हम लोग वहां पर थोड़ा सा टॉपिक कवर करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, फिर उसके बाद में आधुनिक भारत स्टार्ट हो जाता है। देखिए चलिए इसमें मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, एकदम थोड़ा सा स्टार्टिंग से आप लोगों को पृष्ठभूमि बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं मध्यकालीन भारत में अरबों का आक्रमण देखते हैं। अरबों का आक्रमण और ये संघर्ष का युग इसको बोला जाता है, क्योंकि देखिए बहुत सारे बाह्य आक्रमण होते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर अरबों का आक्रमण होता है, अरबों का आक्रमण होता है। देखिए अगर हम बात करें अरबों के आक्रमण की तो आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। देखिए मध्यकालीन भारत जब भी पढ़ाते हैं तो एक समुदाय विशेष के लोग हैं वो प्लीज यहाँ पर बुरा ना मानिए। देखिए हम जब बौद्ध आएंगे तो बौद्ध को भी पढ़ेंगे, जब जैन आएंगे तो जैन को भी पढ़ेंगे, और इसी तरह से प्राचीन भारत हम इस बार नहीं पढ़े हैं। अगर प्राचीन भारत आपको पढ़ाते तो हिंदुओं के बारे में पढ़ाते। तो ऐसा मत समझिएगा कि देखिए हम किसी समुदाय विशेष को टारगेट कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए जो आक्रमण कर रहे हैं आकर के, तो बताना पड़ेगा सारी चीजें, तो आप लोग एकदम परेशान मत होइएगा। ओके, देखिए आप देखिए एक ias ऑफिसर बनेंगे तो आप लोगों के लिए उसी तरह से अपनी मेंटेलिटी रखनी है, ऐसा नहीं है कि कट्टरपंथ आपके अंदर है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अरबों का आक्रमण। देखिए जो अरबों का आक्रमण होता है वो 712 ईस्वी में आप लोग देखने को मिलेगा। देखिए सिंध में आकर के आक्रमण किया जाता है। देखिए जो अरब होते हैं आखिर सिंध में आक्रमण क्यों करते हैं आकर के, इन्हें ऐसी कौन सी विपत्ति पड़ गई कि भाई इतनी दूर से आकर के ये आक्रमण करने के लिए आए? तो बहुत सारे रीजन होते हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए जो अरब होते हैं, पहले तो देखिए कारण आप लोगों को देखने को मिलेगा, जैसे देवल बंदरगाह देखने को मिलेगा। देवल बंदरगाह की स्टोरी क्या होती है, देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा इधर ना, इधर यहाँ यहाँ से पहले जो व्यापार होता था वो शिप के माध्यम से होता था, समुद्र व्यापार के माध्यम से होता था। इधर जो अरब थे ना, इनके जो शिप आते थे इस तरह से आते थे और भारत में व्यापार करने के लिए जाते थे और रास्ते से गुजरते थे, सिंध वाले क्षेत्र से गुजरते थे। अब सिंध वाले क्षेत्र से गुजरते थे और सिंध में जो शासन था वो दहीर का शासन था, इस समय आप लोगों को देखने को मिलेगा। और एक बहुत ज्यादा जो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंध में जो दाहिर हैं इनका शासन होता है। ये बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं एक तरह से, क्योंकि इनके पास में जो इनकी जो नौवहन सेना होती है वो उतनी ज्यादा सशक्त नहीं होती है। अब देखिए यहाँ पर समुद्री डाकू होते हैं। ये समुद्री डाकू क्या करते हैं, जैसे ही इन अरबों के शिप आते हैं उन शिप को लूट लेते हैं और फिर जो अरबी लोग होते हैं शिकायत करते हैं, कहते हैं भैया आपके क्षेत्र में हमारे शिप को लूट लिया गया। दाहिर कहते हैं इससे हमको कोई मतलब भी नहीं, तुम्हारा शिप लूट लिया गया, तुम देखो हमारे पास में सेना वेना ऐसी नहीं है जो समुद्र में लड़ सके जा करके। बोले कि अच्छा चलो ठीक है, तुमने हमारी बात को नकार दिया, अभी हम आते हैं। फिर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो मोहम्मद बिन कासिम है ये आता है और सिंध पर आक्रमण कर देता है। बोले कि तुम तुमसे ये जगह नहीं संभल रही, चलो ठीक है अब हमको इस जगह दे दो, हम आकर के तुम्हारे ऊपर आक्रमण करते हैं। देखिए तो आप लोगों को देखने को मिलेगा यही देवल बंदरगाह है, यहाँ पर जो अरब होते हैं ना इनके शिपों को लूट लिया जाता है। तो एक रीजन तो ये था आक्रमण करने का। दूसरा रीजन था कि इस्लाम का प्रसार, और तीसरा कारण था कि भैया देखो इधर धन संपदा बहुत थी, तो धन संपदा को लूट करके ले जाएंगे तो भी प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, आप लोग देखने को मिलेगा। देखिए इस्लाम धर्म का प्रसार आप देखेंगे कि इसी इसी टाइम पीरियड में इधर जो इस्लाम धर्म है उसका भी उद्भव होता है एक तरह से। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं, मनुष्य की उत्पत्ति से पहले, पृथ्वी की उत्पत्ति से पहले इस्लाम की उत्पत्ति हो गई थी। देखिए वो आपका एक धार्मिक मामला है, वो अभी आप लोग थोड़ा सा शांत रहिएगा जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। यहाँ पर जो बुक्स में लिखा हुआ है उन पर हम लोग ध्यान देते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सऊदी देखने को मिलेगा। ये सऊदी में मक्का और एक मदीना देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर जो मोहम्मद साहब हैं, इन मोहम्मद साहब का जन्म होता है मक्का में। अब मक्का में मोहम्मद साहब का जन्म होता है और मक्का से फिर इन्हें मदीना ट्रांसफर कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए मोहम्मद साहब होते हैं ये इस प्रकार की एक अपनी विचारधारा प्रस्तुत करते हैं और एक तरह से जो इस्लाम है उसका प्रसार करने की बात करते हैं, क्योंकि उस समय तक इस्लाम नाम की यहाँ पर चीज़ नहीं होती है, बल्कि जो मोहम्मद साहिब हैं यही एक तरह से एक तरह से मतलब मतलब बताते हैं कि हमें एक तरह से इस तरह से संगठित होना चाहिए और अपना एक कोड बनाते हैं, मतलब कोड ऑफ कंडक्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो कोड ऑफ कंडक्ट बनाते हैं। और यहाँ पर जो मक्का होता है ना, तो मक्का में जो शासक, जिन लोगों का शासक होता है, मतलब शासन होता है, वो लोग परेशान हो जाते हैं। कहते हैं मोहम्मद साहिब क्या कर रहा है, ए, लोक व्यवस्था जो है, लॉ एंड ऑर्डर है, इसको डिस्टर्ब कर रहा है, ये अराजक व्यक्ति है, इसको इधर से भगाओ। तो यहाँ के जो शासक होते हैं वो शासक क्या कर देते हैं, जो मोहम्मद साहिब होते हैं इनको यहाँ से भगा देते हैं एक तरह से। तो मोहम्मद साहिब मक्का से जा मक्का से आते हैं और मदीना में आकर के बस जाते हैं, मतलब वो ट्रांसफर हो जाते हैं, यहाँ से यहाँ आ जाते हैं। और आप लोगों को देखने को मिलेगा जो ये मदीना है यहाँ पर ही आते हैं, 622 में आते हैं। जो 622 आपको देखने को मिलेगा ना, इसी को हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। जैसे देखिए आप लोग जानते हैं, जैसे कि जो कैलेंडर होता है ना, तो जैसे आधुनिक कैलेंडर हम लोगों का आप लोग देखने को मिलेगा, इसी तरह से विक्रमादित्य एक हम लोगों का संवत है, तो वो भी हम लोगों का कैलेंडर है। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा जो हिजरी संवत है, ये इन लोगों का कैलेंडर माना जाता है। उसकी शुरुआत कहाँ से होती है, आप लोगों के लिए छः सौ बाईस से आप लोगों की इसकी शुरुआत देखने को मिलेगी। देखिए, और जो मोहम्मद साहिब है ना, इनका जन्म है वो 570 से लेकर के और मतलब 632 के बीच में आप माना जाता है, मतलब इधर जन्म हुआ और फिर इधर इनकी मृत्यु हो जाती है, तो वही टाइम पीरियड आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये चीज है। देखिए हम लोग अभी इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, जब आप लोगों के लिए आधुनिक मध्यकालीन भारत जब विस्तार में पढ़ाएंगे मेंस के लिए, तब वहां पर हम लोग इस चीज़ की सविस्तार बात करेंगे। ओके, तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए जो मोहम्मद साहिब हैं वो बहुत सारी बातें बताते हैं। फिर देखिए एक कोड ऑफ कंडक्ट एक तरह से इन लोगों का बन जाता है, उसी को फॉलो करते हैं और फिर बाद में इसी का प्रसार करने की बात की जाती है। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मोहम्मद मोहम्मद गजनबी का आक्रमण। तो देखिए मोहम्मद गजनबी का आक्रमण है वो होता है एक हजार से लेकर के आपको 1025 तक विभिन्न आक्रमण होते हैं। मोहम्मद गजनबी आकर के आक्रमण करता है भारत में। ये देखिए आक्रमण क्यों करता है, इसका कारण क्या होता है आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक तो धन संपदा लूटना, क्योंकि जो इस ये किस ये लोग किस क्षेत्र में रहते थे, ये लोग हैं ये रेगिस्तानी क्षेत्र में रहते थे, कुछ वहां पर उत्पादन ही नहीं होता था। इस वजह से यहाँ के लोग अपने जीवन को जीवन यापन के लिए एक तरह से हमला करते थे, धन संपदा लूटते थे, फिर बाद में अपना पेट भरते थे। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए धन संपदा को ये लूटना एक कारण देखने को मिलेगा। दूसरा कारण क्या था यहाँ पर, आक्रमण करके प्रसिद्धि को हासिल करना, क्योंकि उस समय क्या था भाई, प्रसिद्धि को जो जितने युद्ध जीतेगा वो उतना ज्यादा उसका नाम होगा। तो एक तरह से प्रसिद्धि को भी हासिल करना और साथ में इस्लाम का भी प्रसार करना, ये बहुत सारे ऐसे उद्देश्य थे। इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए भारत में भी आक्रमण किए जाते थे। केवल भारत में आक्रमण नहीं करते थे, आसपास के विभिन्न क्षेत्रों में आक्रमण करते थे। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर ये बहुत सारी रेड मारता है मोहम्मद गजनबी है वो बहुत सारी रेड मारता है, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा 1001 में यहाँ पर पेशावर में जयपाल के साथ में युद्ध होता है। और फिर इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा कि देखिए इसमें तो ये जीत जाता है, फिर 104 में फिर से आता है, फिर से रेड मारता है। तो भटिंडा के साथ में जो होता है, मतलब जो भटिंडा में ये रेड मारता है, युद्ध होता है, भटिंडा का युद्ध होता है, लेकिन ये पता नहीं है किसके साथ में हुआ है, मतलब ज्ञात नहीं है, ये हमको ही नहीं, मतलब इस प्रकार के स्रोत नहीं मिले कि यहाँ पर किसके साथ में युद्ध किया था इसने। फिर 1008 में इसी तरह से मुल्तान में यहाँ पर देखिए जो फतेह दाऊ है उनके साथ में इनका युद्ध होता है। और इसी तरह से 1009 में बेहिंद में जो आनंद पाल होते हैं उनके साथ में इनका युद्ध होता है। और इसी तरह से देखने को मिलेगा जो मतलब 1018 में यहाँ पर कन्नौज और मथुरा में आकर के रेड मारता है। इसी तरह से 1025 में यहाँ पर सोमनाथ है, वहां पर जाकर के रेड मारता है। और यहाँ पर ही भीम प्रथम जो होते हैं, भीम प्रथम होते हैं उनके साथ में जो सोमनाथ में जब ये रेड मारने आता है तो वहां पर जो युद्ध होता है, सोमनाथ का युद्ध होता है, तो वहां पर भीम प्रथम के साथ में लड़ाई होती है। यहाँ पर चालुक्य सोलंकी वंश के आप लोगों को भीम प्रथम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से विभिन्न रेड मारता है। फिर इसके बाद में मोहम्मद गौरी आता है। अब देखिए जो मोहम्मद गौरी के आक्रमण होते हैं, इसमें आप लोग देख सकते हैं कि 1175 से लेकर के बारह सौ बारह सौ छह ईस्वी तक यहाँ पर विभिन्न युद्ध होते हैं। गौरी आता है भारत में आक्रमण करने के लिए। तो देखिए इसी समय सामंतों का काल होता है, आप लोग जानते हैं, राजपूतों का काल होता है। देखिए इनमें पहला जब गौरी आता है और गौर गौरी आकर के पहला आक्रमण करता है, पहला आक्रमण करता है गुजरात में। और गुजरात में यहाँ पर इसको भिड़ना पड़ता है भीम तृतीय से, भीम तृतीय से भिड़ना पड़ता है और भीम तृतीय है वो गौरी को हरा देते हैं। मोहम्मद गौरी क्या होता है, हार जाता है। मोहम्मद गौरी हार करके लौट जाता है, फिर से अपनी सेना वेना तैयार करता है, फिर से आता है। फिर आप लोग देखने को मिलेगा कि 1180 से 90 के बीच में आता है, मतलब 1180 से 90 के बीच में आकर के युद्ध करता है। यहाँ पर युद्ध है वो ऐसे एक दिन में नहीं चलता ना, युद्ध चलता रहता है, कई कई महीनों तक चलता रहता है, कई कई सालों तक चलता रहता है। आप लोग देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर तैबर हिंद और पेशावर का यहाँ पर युद्ध होता है। फिर उसके बाद में इसमें इसमें क्या होता है, ये जीत जाता है। फिर ग्यारह सौ इक्यानवे में फिर से आता है तराइन प्रथम का यहाँ पर युद्ध होता है। यहाँ पर जो पृथ्वीराज चौहान तृतीय होते हैं उनके साथ में युद्ध होता है। पृथ्वीराज जो पृथ्वीराज चौहान तृतीय होते हैं वो फिर से इस गौरी को हरा देते हैं। गौरी को फिर से गौरी को हार मिलती है। यहाँ पर भी गौरी हार गया था, फिर गौरी फिर से जाता कहता फिर से मैं अपनी सेना को तगड़ा तगड़ा करके आऊंगा, खिला पिला करके आऊंगा, फिर से मैं आऊंगा, फिर से मैं लड़ूंगा। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। फिर ग्यारह मतलब एक साल के बाद में फिर से आ जाता है, मतलब ग्यारह सौ बानवे में फिर से आ जाता है। फिर फिर से यहाँ पर तराइन द्वितीय युद्ध होता है। इसमें क्या होता है, ये जीत जाता है गौरी, क्या होता है इस बार जीत जाता है, तराइन प्रथम में हार जाता है।
जो पृथ्वीराज चौहान तृतीय से फिर आकर के फिर से जीत जाता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा तराइन द्वितीय के युद्ध में जीत जाता है। फिर ग्यारह सौ चौरानवे में फिर से युद्ध होता है, चंदावर का युद्ध होता है। देखिए ये चंदावर का युद्ध होता है, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि चंदावर के युद्ध में ऐबक है वो पार्टिसिपेट करता है। ऐबक कौन होता है? इसी गौरी का एक तरह से गुलाम होता है, दास होता है। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जयचंद गहरवाल होते हैं, उनके साथ में युद्ध होता है। अब देखिए जो चंदावर का जो युद्ध होता है इसमें गौरी जीत जाता है, गौरी जीत जाता है। फिर देखिए भारत में इसने बहुत सारे युद्ध लड़े, कई सारे युद्धों को जीता, प्रसिद्धि हासिल की। अब प्रसिद्धि हासिल करके भारत में किसको दिखाएगा? इसको अब कोई भी होता है पैसा वैसा धन संपदा कमाता है, फिर वो कहाँ जाता है? अपने एरिया में दिखाता है, दिखाता है कि हाँ देखो मैं बाहुबली बन गया, मेरे पास में फॉर्चूनर है, दो दो फॉर्चूनर है और मेरे पास में खूब पैसा है, देखो आलीशान बंगला बनाता है जहां पर वो रहता है जा करके, मतलब जहां का वो निवासी होता है। इसी तरह से ये भी कहता है गौरी, कहता है यार बहुत प्रसिद्धि हासिल कर ली है, धन संपदा हासिल कर ली है, चलो थोड़ी सी बढ़ाई करवा लें अपनी जा करके। तो जाता है अपने यहाँ लौट करके जा रहा होता है। जब अपने यहाँ ये लौट करके जा रहा होता है, लेकिन बेचारे की किस्मत बेकार होती है। इस गौरी को खोकर जाट होते हैं वो रास्ते में ही, खोकर जाट जो होते हैं वो रास्ते में ही मार देते हैं। ये जा रहा होता है, इनका कबीला जा रहा होता है, जब जा रहा होता है यानी कि काफिले के ऊपर खोकर जाट है वो हमला कर देते हैं। जाट जैसे ही जानते हैं वैसे ही एकदम उल्टी खोपड़ी के होते हैं, वो जो सोच लेते हैं वो करते ही करते हैं। तो खोकर जाटों ने रास्ते में ही उड़ा दिया गौरी को। गौरी जैसी सूचना मिली कि भैया गौरी मर गया, गौरी मर गया, ऐबक बोलता है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मेरे भगवान मर गए हैं, मैं तो हूं ना। तो ऐबक क्या होता है, वो गौरी का एक तरह से दास होता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर यही दिल्ली सल्तनत की स्थापना करता है। यही जो ऐबक होता है ना, यही दिल्ली सल्तनत की स्थापना करता है और एक गुलाम होता है, इसीलिए इसको गुलाम वंश के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? गुलाम वंश के। देखिए जो ऐबक होता है वो गौरी का क्या होता है, एक तरह से दास होता है। तो देखिए आप लोग देखने को मिलेगा, अगर हम गौरी की बात करें, गुजरात में भैया युद्ध करता है उसमें हार जाता है, तराइन प्रथम में भी हार जाता है, तराइन द्वितीय में पृथ्वी पृथ्वीराज जो तृतीय होता है उस, उसके साथ में फिर ये जीत जाता है। फिर चंदावर का युद्ध करता है, फिर भैया ये जाकर के अपना जश्न मनाने जाता है, लेकिन रास्ते में गौरी को टपका दिया जाता है। फिर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ऐबक आता है। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर गुलाम वंश की, तो गुलाम वंश है ये 1206 से लेकर के 1206 से लेकर के 1290 तक गुलाम वंश का शासन रहता है। यहाँ से ही दिल्ली सल्तनत का जो दिल्ली सल्तनत है उसका प्रारंभ होता है। देखिए अगर हम बात करें गुलाम वंश में, तो गुलाम वंश में लगभग में 11 शासक हैं, जो ग्यारह शासक होते हैं वो आते हैं वन बाई वन, सबको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जो प्रमुख प्रमुख है वही आप लोगों को याद रखने हैं। तो जो जो हम प्रमुख प्रमुख आपको बताएंगे उन्हीं को याद रख लीजिएगा, सबको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए गुलाम वंश की अगर हम बात करें तो गुलाम वंश की स्थापना या फिर दिल्ली सल्तनत की स्थापना किसने की? ऐबक ने की। इसका पूरा नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, इसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक है। इसके लिए देखिए लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है, एक बहुत ज्यादा दानवीर होता है, इस वजह से इसको लाख बख्श बोला जाता है। ओके, लेकिन जो ऐबक होता है ये कहता है, इसने जो सुल्तान देखिए इस आकर के अभी क्या बन गया, एक तरह से राजा बन गया, सम्राट बन गया एक तरह से, लेकिन ये सुल्तान की उपाधि धारण नहीं करता है, सुल्तान की उपाधि नहीं लेता। ये कहता है मैं तो भैया एक सेवक हूं, मैं तो एक दास हूं, अपने किसका, जो भी ए, मेरे राजा हैं या फिर मेरे जो भी हैं मतलब भगवान है, उनका मैं क्या हूं, एक तरह से सेवक हूं, यानी कि गौरी का मैं एक सेवक हूं। तो ये अपने आप को सीपी सलार मानता है। सीपा सलार मतलब सीपी सलार क्या होता है, जो दास होते हैं ना, एक तरह से सेवक होता है, उसी को सीपा सलार बोलते हैं। तो ये कहता है मैं तो गौरी का सीपी सलार हूं। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए ऐबक है वो लाहौर में, ऐबक है वो लाहौर में ए, अपनी राजधानी है वो बनाता है, कैपिटल है कहाँ बनाता है, लाहौर में बनाता है। महत्वपूर्ण बात है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखना है। और जो ऐबक होता है इस, इसकी किस्मत बेचारे की बेकार होती है। ये बोलता है कि चलो यार ठलियर हैं, अब चलो थोड़ा सा खेल खाल लें जा करके। ये जाता है घोड़े के साथ में खेलने के लिए। तो हॉर्स पोलो आप लोगों ने सुना होगा कि मतलब हॉकी जैसे नॉर्मली लोग दौड़ दौड़ करके हॉकी खेलते हैं, एक घोड़े पे बैठ करके एक हॉकी खेली जाती है, उसको हॉर्स पोलो बोलते हैं। यही हॉर्स पोलो खेलते हुए गिर जाता है बेचारा और गिरने से इसकी मृत्यु हो जाती है। आप लोगों को देखने को मिलेगा इसी के लिए हॉर्स पोलो के लिए मध्यकाल में चौगान के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? चौगान। तो चौगान भैया खेलते वक्त इसकी मृत्यु हो जाती है। फिर उसके बाद में भैया जब ऐबक की मृत्यु हो जाती है, फिर आता है इल्तुतमिश आता है। जो इल्तुतमिश होता है इसी के लिए वास्तविक संस्थापक बोलते हैं। और ये देखिए पहले जो कैपिटल होती है वो कहाँ होती है, लाहौर में होती है। लाहौर से ट्रांसफर करके दिल्ली कर देता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब राजधानी कहाँ पहुंच जाती है, दिल्ली पहुंच जाती है। अब दिल्ली से शासन प्रारंभ किया जाता है और यही वास्तविक संस्थापक माना जाता है। देखिए नाम ही है दिल्ली सल्तनत, और दिल्ली में कौन इसकी स्थापना करता है, मतलब कैपिटल की कौन स्थापना करता है, वो इल्तुतमिश करता है। तो इस वजह से इसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अगर हम बात करें देखिए जो इल्तुतमिश है काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि ये काफी ए, काफी यहाँ पर सुधार करता है, व्यवस्थाओं में काफी सुधार करता है। जैसे तुर्क ए चालीसा व्यवस्था को प्रारंभ करता है। तुर्क ए चालीसा चालीसा तुर्क ए चालीसा व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें चालीस अधिकारी होते हैं। यही चालीस आला अधिकारी जो होते हैं यही शासन की बागडोर संभालते हैं। जैसे आप भी देख अभी भी देखेंगे, देखिए एक जिले का प्रशासन होता है, आप लोगों को इसी तरह से राज्य का प्रशासन देखने को मिलेगा। तो प्रशासन देखने के लिए अधिकारी होते हैं ना, तो उसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा ये चालीस लोगों चालीस लोग मिलकर के यहाँ पर जो 40 अधिकारी होते हैं वो मिलकर के एक ग्रुप बनाते थे, उसी को बोलते हैं तुर्क ए चालीसा बोलते हैं। यही शासन वासन प्रशासन का काम एक तरह से देखते थे। और इसी इसके अलावा देखिए ये जो सिक्का है वो भी प्रारंभ करता है, एक और एक और अड़तालीस के रेशियो में सिक्का प्रारंभ करता है। सिक्का होता है वो चांदी, चांदी और जो टंका होता है उसको मिश्रित करके बनाया जाता था, मिक्स करके बनाया जाता था। एक एक अनुपात अड़तालीस के अनुपात में मिलाया जाता था। इसी तरह से तांबा और जीतल को भी मिला करके मिक्स करके सिक्का बनाया जाता था। ओके, तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। और इसी समय देखिए चंगेज खां होता है। चंगेज खां इतना खतरनाक, ऐसा नाटा सा होता है, नाटा सा होता है, इतना खतरनाक होता है, इतना खतरनाक होता है, वो इंसानों को भून भून के खाता है, जिंदा इंसान को मुंह से डंडा डालता है, पीछे से निकाल देता है और उल्टा लटका करके ऐसे भून भून के खाता है। वो इतना खतरनाक होता है चंगेज खां। चंगेज खां इतना क्रूर था, इतना क्रूर था, उसको मजा आता था अगर जिस दिन वो किसी को मारे ना, तब तक उसको नींद ही नहीं आती थी। चंगेज खां इतना खतरनाक था, देखने में नाटा था लेकिन बहुत भयानक था। जो चंगेज खां का युद्ध होता है, मतलब चंगेज खां आक्रमण करता है तो उसका भी इसको सामना करना पड़ता है। इसी तरह से अगर हम लोग बात करें यहाँ पर ये इक्ता व्यवस्था प्रारंभ करता है, इक्ता व्यवस्था प्रारंभ करता है। इसी में देखिए फवाजिल भी होता है। इक्ता व्यवस्था क्या होती है, देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इक्ता व्यवस्था, इक्ता का मतलब क्या होता है, एक क्षेत्र। जैसे कि आप लोग देखने को मिलेगा एक क्षेत्र है, ये क्षेत्र है, इसी को बोलता, इसी को बोला जाता था इक्ता बोला जाता था। ओके, इक्ता का मतलब क्या है, इक्ता का मतलब होता है भूमि का टुकड़ा। इसका मतलब क्या होता है, भूमि का टुकड़ा। यहाँ पर भूमि का भाग या फिर टुकड़ा। ओके, इसी भूमि के भाग या फिर टुकड़े को इक्ता बोलते हैं। और देखिए इसी पर किसी व्यक्ति को स्वामित्व दे दिया जाता था, किसी व्यक्ति को स्वामित्व दे दिया जाता था, उसी को बोलते थे इक्तादार बोलते थे, इक्तादार बोलते थे। इक्तादार कौन होता था भैया, जिस इस क्षेत्र पर, इस भूमि पर, इस भूमि के टुकड़े पर जिसका अधिकार होता था, उसी को बोलते थे इक्तादार। अब आपको देखने को मिलेगा ये इक्ता व्यवस्था क्या होती थी, ये क्षेत्र दे दिया, अब यहाँ पर क्या होगी भाई, इस क्षेत्र में कृषि होगी। क्या होगी यहाँ पर, कृषि होगी। अब इस कृषि से क्या होगी भाई, अब कृषि होगी तो आपको देखने को मिलेगा इससे आय भी होगी, इससे क्या होगी, आय होगी, आप लोग देखने को मिलेगा। ये आय किसके पास जाएगी, इक्तादार इकट्ठी करेगा टैक्स के रूप में, टैक्स कलेक्ट करेगा इस क्षेत्र से, तो वो इक्तादार कलेक्ट करेगा। अब इसके पास जो भी कलेक्ट करके जो मनी आएगी, पैसा आएगा, एक तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो वसूली होकर के इसके पास में, ये वसूली भाई की तरह कार्य करता था, इसके पास में जो भी आय आएगी तो उस आय का करेगा क्या भाई, ये पैसा है, माला माल हो गया। तो अब ऐसा तो है नहीं इक्तेदार के लिए कोई काम नहीं दिया जाएगा। बोले फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मानते हैं सौ रुपए आया इसके पास में, फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, ओके, मानते सौ रुपए आया, तो उस समय तो अधिकांशतः आप लोगों को देखने को मिलेगा सिक्के का प्रचलन बहुत कम आप लोगों को देखने को मिलेगा, मतलब सिक्के चलते थे, सिक्के का प्रचलन कम था, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण क्षेत्रों में आप लोगों को देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं बार्टर सिस्टम ज्यादा चलता था। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे सौ रुपए आया मानते हैं, ये जो सौ रुपए है इस सौ रुपए से क्या कर, करेगा, सौ रुपए का मजे थोड़ी ना करेगा, ये सौ रुपए का फिर इसकी बहुत सारी जिम्मेदारियां दी जाती थी, भाई इस क्षेत्र में तुम शांति व्यवस्था को बनाए रखो, कोई इधर ऐ बैं करे, चोरी चकारी हो तुम देखो। अब इस शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए विद्रोह विद्रोह ना हो वो भी जिम्मेदारी दी जाएगी, विद्रोह ना हो शांति व्यवस्था बनाए रखो, तो इसके लिए इसे सेना भी तो रखनी पड़ेगी। तो इससे बोला जाता था तुम भैया क्या रखो, यहाँ पर सैनिक रखो। अब सैनिक रखोगे तो पैसा भी तो देना पड़ेगा, अब पैसा देना पड़ेगा तो ये पैसा कहाँ से, तुमने टैक्स वसूल के पैसा कमाया है वो थोड़ा सा इधर सैनिकों के ऊपर खर्च करो, घोड़े वोड़े रखो उनके ऊपर खर्च करो, यानी कि शांति व्यवस्था बनाने के लिए, अन्य कार्यों के लिए, यहाँ के विकास के लिए जो पैसा खर्च हो रहा है वो पैसा खर्च करो। हाँ तुम भी थोड़ा बहुत खर्च कर लो भाई, तुम्हारे भी खर्चे होंगे, बीवी बच्चे होंगे, तो तुम भी क्या करो भाई, तुम भी थोड़ा सा खर्च कर लो, तो जितना शेष पैसा बचे तुम भी भैया थोड़ी सी अपनी जरूरतें पूरी करो, जो भी करना है ऐश करो, जो भी पैसा बच जाए इसमें से दस बीस रुपए पचास रुपए जो भी बच जाए उसको हमें दे दो, शेष भाग को क्या दे दो, हमको दे दो। उसी को क्या बोला जाता था, फवाजिल बोला जाता था। यही शेष भाग क्या कहलाता था, फवाजिल कहलाता था। समझ गए आप लोग? तो एक कोई रॉकेट साइंस वाली चीज नहीं है। फिर देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए यहाँ पर पहले ऐबक होता है, ऐबक के बाद आप लोग देखने को मिलेगा इल्तुतमिश आता है, फिर इल्तुतमिश के बाद में एक बहुत प्रमुख आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर शासक जजिया, सॉरी रजिया आप लोगों को देखने को मिलेगा, जजिया नहीं, जजिया तो कर था, रजिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। रजिया क्या होती है, प्रथम आप लोगों को महिला देखने को मिलेगी, महिला शासिका देखने को मिलेगी, जो आ, मतलब इन लोगों में क्या थी, प्रथम महिला शासिका थी। अब देखिए जब महिला शासिका थी, अब आप समझ सकते हैं एक पुरुषवादी समाज में एक महिला शासन करे, इसको जल्दी तो कोई एक्सेप्ट करेगा नहीं। और साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा जो रजिया थी ना, वैसे तो बहुत ज्यादा कैपेबल थी, क्षमता बहुत थी, बस एक एक कारण था, एकमात्र इनका मतलब इनको स्वीकार नहीं किया गया, उसके पीछे एकमात्र कारण था कि ये महिला थी। वैसे ही बहुत ज्यादा कुशल थी और कैपेबल भी थी, लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इस वजह से स्वीकार नहीं किया गया था क्योंकि ये महिला थी। इन्होंने भटिंडा के जो मतलब एक सरदार थे उनके साथ में विवाह भी किया था, और साथ में इन्होंने पर्दा प्रथा का त्याग किया था, क्योंकि देखिए आप देखिए सभा लगानी पड़ेगी, यहाँ पर एक सुल्तान की तरह सारी भूमिकाएं निभानी पड़ेंगी ना। अब ऐसे पर्दे में रह करके तो क्या कर नहीं सकते, बुर्का पहन के तो सब कुछ कर नहीं सकते, तो इस वजह से इन्होंने इन्होंने पर्दा प्रथा का त्याग कर दिया था कि पर्दा प्रथा नहीं, ये पुरुषों की तरह ही जो वेशभूषा होती है वो पहनने लगी थी।
फिर बाद में लोगों ने इनकी क्या कर दी थी, मतलब षड्यंत्र रच दिया गया था, फिर इनकी हत्या कर दी जाती है, क्योंकि कुछ लोग होते हैं वो सत्ता को हत्याना चाहते हैं इस वजह से। फिर उसके बाद में आप लोग देखने को मिलेगा एक बलबन आता है। बलबन होता है बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी देखने को मिलेगा, बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी देखने को मिलेगा। इसने तुर्क ए चालीसा है, तुर्क ए चालीसा को ये समाप्त कर देता है, जिसको पहले प्रारंभ किया जाता है इसको समाप्त कर दिया जाता है, जिसमें 40 अधिकारी जो होते हैं तुर्क ए चालीसा को ये समाप्त कर देता है। साथ में देखिए इस समय तक आते आते गृह युद्ध की स्थिति बहुत ज्यादा उत्पन्न हो जाती है, अंदर ही अंदर षड्यंत्र बहुत चलने लगते हैं। इन षड्यंत्र को दूर करने के लिए इसने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई। ओके, रक्त एवं लौह की नीति अपनाई भैया कि जो भी विद्रोही है गला उसका कर, क्या कर दो, कलम कर दो। और आप लोगों को देखने को मिलेगा कि राजत्व सिद्धांत है उसको भी अपनाया था, साथ में जो नौरोजी प्रथा है वो भी प्रारंभ की थी। नौ, नौरोजी प्रथा क्या होती है, उसमें ये जो सूर्य देवता होते हैं उनकी एक तरह से पूजा की जाती है, वो नौरोजी प्रथा है वो प्रारंभ की थी। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा तुर्क ए चालीसा व्यवस्था है उसको तो समाप्त कर दिया, तुर्क ए चालीसा व्यवस्था को समाप्त कर दिया, तो यहाँ पर नई व्यवस्था इसने प्रारंभ की। जैसे देखिए इसने व्यवस्था प्रारंभ की, क्योंकि देखिए इसने जो विद्रोही थे उनको समाप्त करना था, तो इसको नई व्यवस्था लागू करनी पड़ी। एक तो था दीवान ए आजिर, आप लोगों को देखने को मिलेगा दीवान ए आजिर, मतलब एक तरह से ये शासन प्रशासन का काम करने का एक कार्य करते थे। इसके अलावा गुप्तचर विभाग आप लोगों को देखने को मिलेगा। गुप्तचर विभाग बोले कि देखो कोई भी इधर षड्यंत्र षड्यंत्र रचे तो इनको अच्छे से बताइए तुम सब मिल करके, तो हमको बताइए फिर हम उसको अच्छे से बताएंगे। तो एक गुप्तचर तंत्र था, खुफिया एजेंसी जैसे कि हमारी रॉ देखने को मिलेगी। ओके, तो उसी तरह से इसने भी गुप्तचर तंत्र को काफी मजबूत किया। साथ में इसने जो सजदा और पायबोस एक व्यवस्था को प्रारंभ किया। देखिए जो सजदा और पायबोस व्यवस्था क्या थी, क्योंकि इसको आ, किसको दूर करना था, विद्रोहियों को दूर करना था। विद्रोहियों को पहचानने के लिए पहचानने के लिए सजदा और पायबोस है वो प्रारंभ किया। बोले दरबार में कौन कौन हमारे खिलाफ है ये कैसे पता चलेगा? ये तब पता चलेगा जब सजदा और पायबोस होगा। सजदा क्या होता है, आप सुल्तान के सामने जाएंगे और सिर ऐसे झुका करके नमन करेंगे, और जो ऐसे सुल्तान के खिलाफ होगा वो ठीक से ऐसे सीना तान कर चलेगा। बोले कि उसके सामने क्यों सिर झुकाएं, तो बोले कि ये विद्रोही है, इसका सर काट दो। दूसरा क्या है यहाँ पर पायबोस। पायबोस में क्या होता है, सुल्तान का जाकर के पैर चूमना होता है, मतलब एक तरह से अपनी लॉयलिटी दिखाने के लिए पैर चूमना पड़ता है। बोले कि जो पैर चूम रहा है, अब सोचो जो अंदर ही अंदर से बौखला रहा है वो उसके पैर चूमेगा जाकर के, सुल्तान के नहीं चूमेगा। बोले इसने नहीं चूमे, चलो इसका सर कलम कर दो जाकर के। तो इस तरह से विद्रोहियों को दूर करने के लिए ये व्यवस्था की। और साथ में सैन्य पोस्टें भी स्थापित की, क्योंकि देखिए आक्रमण भी होते थे, आक्रमण भी होते थे तो सैन्य पोस्टों की भी स्थापना की गई थी। तो ये चीज देखने को मिलेगा। फिर देखिए इसके बाद में आप लोग देखने को मिलेगा कि खिलजी वंश आ जाता है। क्या आ जाता है? खिलजी वंश आ जाता है <clears throat> गुलाम वंश के बाद में। देखिए जो खिलजी वंश आता है 1290 से लेकर के 1320 तक आप लोगों को देखने को मिलेगा। अलाउद्दीन खिलजी होते हैं, वो खिलजी वंश की स्थापना करते हैं। कौन होता है संस्थापक? अलाउद्दीन खिलजी क्या होता है? संस्थापक होता है खिलजी वंश का। फिर उसके बाद में देखिए आप लोगों को देखने को मिले, सॉरी जलालुद्दीन खिलजी होता है। जलालुद्दीन खिलजी होता है वो खिलजी वंश का क्या होता है? संस्थापक होता है। फिर अलाउद्दीन खिलजी आता है। देखिए जलालुद्दीन के बाद में क्या आता है? अलाउद्दीन खिलजी आता है। ये काफी महत्वपूर्ण होता है। देखिए जो अलाउद्दीन खिलजी होता है ये जो रणथंबोर होता है, चित्तौड़ होता है, गुजरात होता है, मालवा होता है, इस पर भी जाकर के अधिकार कर लेता है, मतलब युद्ध करके इनको जीत लेता है, इनका इन पर अपना अधिकार कर लेता है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। और साथ में देखिए जो अलाउद्दीन होता है ना, ये अलाउद्दीन उत्तर भारत में तो डायरेक्ट रूल करता है और जो दक्षिण भारत होता है उसमें इनडायरेक्ट रूल करता है, अप्रत्यक्ष शासन करता है। एक अच्छी इसने एक अच्छी इसने मतलब दूरदर्शिता को देखते हुए, एक दूरदर्शी एक तरह से सोच रखते हुए इसने बहुत अच्छा डिसीजन लिया था कि इसने साउथ में, दक्षिण भारत में इसने डायरेक्ट रूल करने की नहीं सोची। तो और आप लोग देखने को मिलेगा कि अलाउद्दीन ने बहुत सारे रिफॉर्म भी किए थे। अलाउद्दीन है, इसने बहुत सारे रिफॉर्म भी किए थे। इसने मार्केट रिफॉर्म किया। मार्केट में बहुत घपलाबाजी होती थी, लोगों को बहुत लूटा जाता था, इसने मार्केट रिफॉर्म किया। तो अलाउद्दीन ने देखिए मार्केट रिफॉर्म में ए, किया। इसमें देखिए आप लोग देखने को मिलेगा कि दीवान ए रिसालत है वो प्रारंभ की। देखिए दीवान ए रिसालत क्या है, मतलब बाजार जो होता है उसी को बोलते हैं दीवान ए रिसालत बोलते हैं। देखिए ये जो दीवान ए रिसालत है ये तीन रूपों में, मतलब तीन तरह की यहाँ पर बाजार व्यवस्था थी, मार्केट सिस्टम था। एक अनाज के लिए इसने बनाया था, जैसे कि हमारे यहाँ अभी भी मंडियां होती हैं, आप लोग देखिए जहां पर अनाज और सब्जियां बेची जाती हैं। दूसरा यहाँ पर जो बाजार सिस्टम था जहां पर वस्त्र वस्त्र बेचे जाते थे, ओके। और तीसरा सिस्टम था जहां पर यहाँ पर घोड़े हैं, मवेशी हैं, दास हैं, उनको उनको बेचा जाता था। तो तीन तरह की यहाँ पर बाजार व्यवस्थाएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। अब देखिए इन बाजार व्यवस्थाओं में क्या किया इसने, रिफॉर्म किया। यहाँ पर रेटों को फिक्स कर दिया, रेटों को फिक्स कर दिया कि भाई अभी जैसे आप देखेंगे बिस्किट आप एक दुकान से खरीद दिए, दूसरी दुकान से खरीदिए, अगर पार्ले जी बिस्किट पांच रुपए का मिल रहा है वो भी क्या बेचेगा, पांच रुपए का ही बेचेगा। इससे पहले क्या था कि क्या समस्याएं बहुत थी, मतलब कोई है वो दस रुपए का बेच रहा था, कोई दो सौ रुपए का बेच रहा था, कोई तीन सौ रुपए का बेच रहा था, कोई ऐसा सिस्टम नहीं था कि भाई एक फिक्स रेट हो, क्योंकि मैनेजमेंट सिस्टम उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं था उस समय मध्यकालीन भारत में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसने क्या किया भैया, सब फिक्स रेट, बोले कि जो भी ज्यादा का बेचेगा, बोले कि देखिए आप फिक्स रेट कर दिया, अब फिक्स रेट पर अगर व्यापारी बेचे ही ना, तो बोले इसकी निगरानी के लिए कोई होना चाहिए ना, तो आपको देखने को मिलेगा इसकी निगरानी के लिए सहना रखे उसने। सहना क्या थे, एक गुप्तचर थे, ऐसी लोगों की दुकान पर जाकर के पूछते थे कि भैया दो किलो आटा दे दो, वो कहता था दो सौ रुपये का दो किलो आटा, मतलब रुपए नहीं चलते तो वहां पर जो भी टका वका जो भी चलता होगा, सिक्के वक्के जो चलते होंगे, तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मानते हैं सौ एग्जाम्पल के लिए उसने कहा दो सौ रुपये का एक किलो आटा, बोले कि यही लूट रहा है, यही खून चूस रहा है, चलो इसको उठा करके ले चलो, इसको क्या है उठा करके ले चलो। अब सहना है, सहना बता दिया जा करके सुल्तान के लिए, सुल्तान की ये ये व्यापारी है ना, यही लूट रहा है, यही लूट रहा है। बोले कि चलो इसको अच्छे से सबक सिखाते हैं। लेकिन अब क्या हो, अब आपको देखने को मिलेगा कि ऐसा होता नहीं है, घपलेबाज घपलेबाज मिल जाते हैं। अब सहना ही क्या हो, वो उससे दुकानदार से मिल जाए और दुकानदार से कहे चलो ठीक है तुम ज्यादा में बेचो, हम सुल्तान को नहीं बताएंगे, तुम ऐसा करो दस परसेंट ही दर कमीशन देते रहो। बोले ये, ये भी समस्या उत्पन्न हो सकती थी। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सुल्तान था, अलाउद्दीन था, वो बहुत चंट था। अलाउद्दीन ने क्या कहा कि तुम हमसे ज्यादा चंट हो सकते हो। उसने कहा जो सहना है ना, सहना के ऊपर भी क्या है, गुप्तचर तंत्र को बनाया। जो सहना है इसके ऊपर भी गुप्तचर तंत्र को बनाया, आपको देखने को मिलेगा। ये बारिद और साथ में मुन्ही मुन्हियान जो थे उनको भी गुप्तचर तंत्र के रूप में बनाया और एक दूसरे से इंट्रोड्यूस नहीं कराता था, मतलब एक दूसरे से जान नहीं पहचान कराता था। मतलब यहाँ पर जो सहना है आप लोगों को देखने को मिले, जैसे ये बारिद हैं, ये जो सहना है ना, इसकी निगरानी के लिए बारिद होते थे। बारिद क्या करते थे, इसकी निगरानी करते थे। और इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये बारिद भी ये दोनों मिल जाए तो घपला कर सकते हैं। इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा एक और गुप्तचर बनाया और इन दोनों को आपस में एक दूसरे से इंट्रोड्यूस ही नहीं कराया, एक दूसरे से इंट्रोड्यूस ही नहीं कराया। बोले कि इससे तुम इसके ऊपर नजर रखो और इसके ऊपर नजर रखो। तो अब एक ने बताया कि भैया ये एकदम ईमानदारी से काम कर रहा है सहना, इसने कहा नहीं ये ईमानदारी के साथ में काम नहीं कर रहा है। तो पता चला कि यानी कि इन दोनों में से कोई एक झूठ बोल रहा है, इन दोनों में से क्या एक झूठ बोल रहा है। फिर बाद में जाकर के सुल्तान है उसकी जांच कराता था, पता चल जाता था। तो इतना खतरनाक सिस्टम इसने बनाया था। आपको देखने को मिलेगा कि देखिए शासन में, शासन के अंदर विद्रोह विद्रोह को समाप्त करने के लिए अलाउद्दीन ने बहुत सारे कार्य किए। अलाउद्दीन ने कहा देखिए ये विद्रोह होते कैसे हैं, आपस में एक मिल जाते हैं, जहां पर ये मिलते हैं वहां पर ही विद्रोह के बीज हैं प्रारंभ हो जाते हैं। बोले मिलते कहां पर हैं ये सब, ये सब अमीर अमीर लोग हैं, कहाँ पर मिलते हैं? बोले कि एक तो भैया ये दारू भट्टा है, ये दारू भट्टे पर मिलते हैं, मतलब दारू भट्टे से तात्पर्य है जो मद्यपान जो वो होते हैं, जिसको पहले हरम बोलते थे, हरम में मदिरा चलती थी, उधर से छन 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 करके अप्सराएं ना, नाचती थी। तो वही हरम में बोले कि जो मद्यपान है भैया इसको दारू वारू बंद करो, क्योंकि यहाँ पर ये सब मिलते हैं दारू पीने के लिए, वहां पर ही क्या कर लेते हैं, गुटबाजी कर लेते हैं। और साथ में जो अमीर लोग हैं, मतलब जो अमीर होते हैं, मतलब इस तरह से बहुत ही अमीर तबके के लोग होते थे, उनको अमीर बोला जाता था। तो अमीरों के बीच में शादी है वो बंद कर दी थी। अमीरों के बीच में क्या है, शादी है वो बंद कर दी थी, क्योंकि जो ये अमीर होते थे ना, जो अमीर होते थे, अमीर का मतलब रिच से तात्पर्य नहीं है, ये जो वर्तमान का अमीर वाला रिच वाला है वो तात्पर्य नहीं है। इनके पास में पावर काफी होती थी, क्योंकि इनके पास में खुद की खुद की सेना होती थी, क्योंकि सुल्तान की जो अमीर होते थे इनके पास में खुद की सेना होती थी, इनके पास में टैक्स कलेक्शन का भी अधिकार होता था, तो बहुत सारी चीजें होती थी। ये आपस में मिल जाते थे तो ये पावरफुल हो जाते थे, ये पावरफुल हो जाते थे। बोले कि इन इनके बीच में शादियां बंद करो। अच्छा, अगर ये शादियां नहीं करेंगे तो आपस में मिलेंगे नहीं, मिलेंगे नहीं तो ये पावरफुल नहीं होंगे। साथ में गुप्तचर तंत्र को भी इसने स्ट्रॉन्ग किया, जिससे शासन के अंदर विद्रोह ना हो। तो ये चीज देखने को मिलेगी। इसी तरह से एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि अलाउद्दीन ने यहाँ पर सैन्य व्यवस्था में बहुत सारे सुधार किए। एक तो दाग प्रथा है वो प्रारंभ की, सैनिकों में चेहरा प्रथा है वो प्रारंभ की, साथ में वेतन है उसमें भूमि नहीं दिया, बल्कि बोला तुमको वेतन है वो नगद रूप में मिलेगा, कैश रूप में मिलेगा। तो वो चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए इससे कई सारे रीजन है। देखिए पहले क्या होता था कि कोई व्यक्ति है वो रखता था, जैसे किसी व्यक्ति के अंडर में वो बोलता था कि इसके अंडर में दस घोड़े हैं, दस घोड़े हैं और दस क्या है, सैनिक हैं। लेकिन वास्तव में उसके पास में क्या होते थे, दो सैनिक होते थे और उसके पास में तीन चार घोड़े होते थे। लेकिन वो दिखा देता था, उससे ज्यादा मात्रा में दिखा देता था, क्योंकि घोड़ा है वो कहता था कि जैसे कि यहाँ पर क्या सिस्टम था, अब सुल्तान कहता था चलो अपने घोड़ों को दिखाओ, अपने घोड़ों को आकर के तुम दिखाओ। तो ऐसे ही तो बहुत सारे लोग होंगे ना, जैसे हमारे पास दस घोड़े हैं, हमारे पास जैसे दो घोड़े हैं, दो घोड़े आपके पास हों, दो घोड़े किसी और के पास हों, फिर दो घोड़े और किसी के पास हों। अब हमने दिखा दिया सुल्तान के लिए हमारे पास दस घोड़े हैं, तो सुल्तान बुल, बुलाया कभी, बोले कि RG sir तुम आकर के दिखाओ तुम्हारे पास दस घोड़े हैं। तो हम क्या करेंगे, हम तुमसे उधार ले लेंगे, कहेंगे भैया आज ऐसा करो हमको अपने घोड़े उधार दे दो। हम सुल्तान को दिखा करके आ जाते हैं कि हमारे पास दस घोड़े हैं। हम सुल्तान को दिखा दिए, फिर सुल्तान को कोई मतलब भी नहीं, क्योंकि सुल्तान है घोड़े को पहचान थोड़ी ना पाए, इसके ऊपर क्यूआर कोड लगा, हाँ ये घोड़ा है, ये तो उसका घोड़ा है, ये पता ही नहीं चल पाता था। तो बोले कि इससे क्या हो जाता था, सुल्तान के ऊपर भार बढ़ जाता था। और जब युद्ध की स्थिति आती थी तो रियल में गिनते थे भैया घोड़े ही कम है, घोड़े ही कम है, तो बोले कि सेना क्या हो जाती थी, कमजोर हो जाती थी। बोले कि अब क्या है, घोड़ों के ऊपर ठप्पा लगा दो, दाग लगा दो। बोले कि ग्यारह नंबर का, ये बारह नंबर का, ये तेरह नंबर का, मतलब किसी प्रकार की उस समय पहचान बना दी जाती थी, पहचान बना दी जाती थी। अब पता चल जाएगा हमारा घोड़ा है, उस पर अलग प्रकार का चिन्ह होगा बना हुआ, ठप्पा लगा हुआ होगा, गर्म करके लगा दिया। और तुम्हारा घोड़ा होगा उस पर अलग प्रकार का एक निशान होगा। अब हम तुम्हारा घोड़ा ले जाएंगे तो हम पकड़ जाएंगे ना, तो इस वजह से आप लोग देखने को मिले। इसी तरह से सैनिकों में भी चेहरा पर था और वेतन दिया जाता था यहाँ पर सैनिकों के लिए। तो ये चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए बाजार नीतियों में भी बहुत परिवर्तन किया, बाजार नीतियों में परिवर्तन किया, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा कि अगर कोई व्यापारी वो कम तोलता है, उसने 100 ग्राम क्या किया कम तोला, अनाज क्या है 100 ग्राम कम तोला, तो बोले इतना कठोर दंड कि इस व्यक्ति का जिसने 100 ग्राम कम तोला है वजन, 100 ग्राम इसका ऐसा करो मांस काट के तोल लो, मांस काट के सौ, सौ ग्राम इसका मांस काट करके तोला जाएगा। तो इतना खतरनाक, आप कोई व्यापारी सोचो बोले यार अगर मैंने एक किलो की मैंने घपलेबाजी कर ली तो एक किलो मेरा सोना, एक किलो मेरा कहाँ से मांस काट करके निकाला जाएगा वो पता नहीं, कहाँ का सुल्तान कम करवा दे मांस, क्योंकि गुप्तचर तंत्र था, पता नहीं कोई व्यक्ति है वो सामने कस्टमर है या फिर गुप्तचर है, ये खुफिया एजेंसी से है, ये पता ही नहीं चल पाता था। तो ये चीज देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर व्यापारी लोग हैं बड़े डरते थे। आपको देखने को मिलेगा कि देखिए जो सहना है, सहना भी अगर ऊपर नीचे किए, सहना भी क्या किए अगर ऊपर नीचे किए मतलब गठजोड़ करने की कोशिश की, बोले कि चलो ठीक है हम बताएंगे नहीं, तो सहना के लिए भी कठोर दंड की व्यवस्था की। सहना कौन थे? गुप्तचर तंत्र था। और साथ में जो दुकान, दुकान थे उनका रजिस्टर बनवाया गया। साथ में दुआओं वाले क्षेत्र में खेतों में ही अनाज है वो बेचा जाएगा, जिससे घपलेबाजी रास्ते में ना हो। और साथ में जो घोड़े हैं तो घोड़ों के लिए राजस्व लोन है वो भी देने की बात की गई थी। और इसी तरह से टैक्स, टैक्स सिस्टम है उसमें भी थोड़ा सा सुधार किया था। यहाँ पर इस समय टैक्स कौन कौन सा लगता था, तो देखिए पचास परसेंट टैक्स है वो लागू होता था। जो अधिक उपजाऊ वाले क्षेत्र थे, दुआऊ वाले क्षेत्र थे, वहां पर पचास परसेंट टैक्स लगता था। इसके अलावा घरई और चरई कर भी लगता था। घरई और चरई कर जैसे होम टैक्स आज भी लगता है, उस समय भी होम टैक्स लगता था। इसके अलावा चरई कर मतलब आप चराने जाते हैं अपने जानवरों के लिए तो चरई कर भी लगता था। तो ये घरई और चरई कर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, और जो भी शेष जो टैक्स वैक्स है उसकी वसूली के लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि दीवान ए यहाँ पर मुस्तखराज थे। ये, ये मुस्तखराज कौन थे? ये वसूली करते थे, भैया शेष अभी पैसा बचा है तो जाकर के वसूली भाई की तरह जाकर के वसूल के लेकर के आओ। इसी तरह से राशन व्यवस्था है वो भी प्रारंभ की गई थी। आपातकाल के समय एक बटे दो मन है वो अनाज दिया जाता था। तो ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। फिर इसके बाद में खत्म हो जाता है। अब आपको देखने को मिलेगा कि इसके बाद में आप लोग देखने को मिलेगा तुगलक वंश आता है। तुगलक वंश है ये भी महत्वपूर्ण है। देखिए तुगलक वंश है ये तेरह सौ बीस से चौदह सौ, चौदह सौ चौदह के बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगा। वैसे देखिए आप लोगों के लिए डेटे याद रखने की आवश्यकता नहीं है। इसमें देखिए गयासुद्दीन था, गयासुद्दीन है, इसने तुगलक वंश का इससे संस्थापक माना जाता है। इसने फर्स्ट टाइम इसने नहर की स्थापना की थी, मतलब नहर खुदवाई थी, नहर का निर्माण कराया था सिंचाई के उद्देश्य से। किसके उद्देश्य से? सिंचाई के लिए निर्माण कराया था, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक की, तो देखिए जो मोहम्मद बिन तुगलक था इसकी देखिए योजनाएं तो बहुत अच्छी थी। मोहम्मद बिन तुगलक था, ये बहुत ही दूरदर्शी था, इसने योजनाएं भी एक से एक बढ़कर के योजनाएं बनाई, लेकिन उन योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं हो पाया। बेचारे की किस्मत ठीक नहीं थी, क्योंकि उस समय जो आज व्यवस्थाएं हैं वैसी व्यवस्थाएं इसने लागू करने की कोशिश की थी उस मध्यकाल में। तो उस समय इतना सिस्टम स्ट्रांग नहीं था, इस वजह से इनका क्रियान्वयन नहीं हो पाया। साथ में दुरुपयोग ज्यादा होने लगा, जिससे समस्याएं और ज्यादा बढ़ गई, और ज्यादा बढ़ गई। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि योजनाएं तो बहुत अच्छी बनाई, लेकिन उनका क्रियान्वयन नहीं हो पाया। जैसे कि फेस वैल्यू पर आधारित मुद्रा, जैसे कि आज आप देखिए 2000 का नोट होता है, क्या उसकी 2000 अगर सोचिए डिमोनेटाइजेशन, जैसे आ, आज आपके पास में 1000 का नोट हो, 1000 का नोट हो जो डी, अब डिमोनेटाइजेशन जब से हो गया है, मतलब विमुद्रीकरण हो गया, अब उसकी कोई वैल्यू नहीं बची। अब वो 1000 का नोट है, वो कोई व्यक्ति आपको भैया 1000 का हमको सामान दे दो, 1000 का नोट ले लो, वो कहेगा हम 1000 नहीं, हम 100 रुपए का भी सामान नहीं देंगे इस नोट से, सौ रुपए का भी सामान नहीं देंगे। तो यानी कि फेस वैल्यू पर आधारित जो मुद्रा होती है, मतलब फेस पर लिख दिया 1 लाख तो 1 लाख की वो मुद्रा हो जाएगी। तो इसी तरह से फेस वैल्यू पर आधारित इसने मुद्रा स्टार्ट की थी, लेकिन उसका दुरुपयोग बहुत होने लगा। जैसे कि देखिए जो कांसे की मुद्रा थी उसके गोल्ड के बराबर उसकी वैल्यू कर दी। इसी तरह से तांबे की मुद्रा थी वो सिल्वर के बराबर, सिल्वर के जो सिक्के होते थे उसके बराबर उसकी वैल्यू कर दी। अब देखिए कितना आसान था उस समय, क्या थे सिक्के बनते थे ठप्पा पर आधारित, ऐसे थोड़ी ना कि बहुत बहुत ही अच्छी कोई टेक्नोलॉजी होती थी तो उसके माध्यम से सिक्के ढाले जाते थे। बहुत ही एक ठप्पा होता था, उस ठप्पे के माध्यम से सिक्के ढाले जाते थे, तो कोई बड़ी उच्च तकनीकी का उपयोग नहीं किया जाता था। तो आप सोचिए कांसा तो भरमार सब किसी के पास में था, जो लोहार होते हैं उनके पास में सभी टेक्नोलॉजी होती है, सुनार होते हैं, लोहार होते हैं। अब वो कांसा है वो भी वैसी सिक्के सेम ढालने लगे। अब कांसे के सिक्के, कांसे के सिक्के जो हैं वो गोल्ड के बराबर हैं। बोले कि अरे बड़ा प्रॉफिट हो रहा है, सब बोले कि सिक्के ढालने लगे, सिक्के ढालने लगे, बोले कि इसके सिक्के कम थे, लेकिन और लोगों के द्वारा फेक करेंसी जो जारी की गई थी वो ज्यादा हो गई मार्केट में, वो ज्यादा हो गई मार्केट में। तो इससे क्या हो गई, समस्याएं उत्पन्न हो गई। इसी इसी तरह से इसने, इसने क्या किया था, जो दिल्ली से दौलताबाद, दिल्ली से दौलताबाद इसने अपनी जो राजधानी है वो भी ट्रांसफर की थी, क्योंकि देखिए इसने देवगिरी के में जो आ, मतलब गृह युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, मतलब वहां पर बहुत ज्यादा आंदोलन उंदोलन होने लगे थे देवगिरी की वजह से। तो इस वजह से सुरक्षा की दृष्टि से दिल्ली से दौलताबाद इसने क्या कर दी थी, राजधानी ट्रांसफर कर दी थी। और इसने दूसरा बहुत गलत काम कर दिया था कि दक्षिण में इसने डायरेक्ट रूल करने का प्रयास किया था। ये ये इसने बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि दक्षिण से अब सोचिए आज की तरह परिवहन सुविधाएं नहीं है, उस समय परिवहन सुविधाएं उस समय ऐसी नहीं थी जैसी वर्तमान में आ जाए। टेलीफोन किया, बोले कि अच्छा उधर विद्रोह हो रहा है, जरा थोड़ी सी सेना उधर भेज दो। अब सोचिए कि उत्तर भारत से, उत्तर भारत से ये सोचिए भारत कितना इस तरह से यहाँ पर बहुत सारी प्राकृतिक बाधाएं हैं, बहुत सारी समस्याएं हैं। अब उत्तर भारत से यहाँ से कंट्रोल करना बड़ा ही मुश्किल था। यहाँ पर कोई विद्रोह हो गया, कोई आंदोलन हो गया, यहाँ से यहाँ सूचना भेजने में और वहां से यहाँ तक ऑर्डर आने में कितना समय लग जाएगा। तो इस वजह से ना ही इधर ठीक से शासन हो पाया, और इधर से भी शासन जब नहीं हो पाया तो इधर भी शासन क्या होने लगा, बेकार होने लगा, क्योंकि इधर भी ध्यान देना पड़ता था। तो इस वजह से समस्याएं और ज्यादा विकराल होने लगी। इस ये समस्या उत्पन्न होगी। इसने सोचा कि दक्षिण में भी हम डायरेक्ट रूल करेंगे, ये सबसे बड़ी इसकी गलती थी। साथ में आप लोग देखने को मिलेगा कि यहाँ पर दुआओं में पचास परसेंट इसने टैक्स लगाया, जो पहले पहली तरह से लगता चला आ रहा था। इसके अलावा इसने देखिए जो खुरासान का, देखिए इसने आपको देखने को मिलेगा ना, जो मोहम्मद बिन तुगलक है, मोहम्मद बिन तुगलक की किस्मत भी थोड़ी सी बेकार थी। ये दूरदर्शी तो था लेकिन किस्मत इसके साथ नहीं थी। मोहम्मद बिन तुगलक था, इसने कहा चलो ठीक है हम भी युद्ध करके करने जाते हैं, प्रसिद्धि हासिल करके आते हैं और मजा आएगा, थोड़ा सा युद्ध बुद्ध करेंगे। तो इसने बहुत धन संपदा अपना बर्बाद किया, धन संपदा बहुत बर्बाद किया एक तरह से। बर्बाद कैसे हुआ, इसने पैसा एक तरह से निवेश किया और निवेश करके इसने बड़ी सी सेना तैयार की, बोले चलो युद्ध करके आते हैं। खुरासान का युद्ध करने के लिए गया, खुरासान का युद्ध करने के लिए गया, युद्ध ही नहीं हुआ बहुत दिनों तक, ऐसे युद्ध टलता चला गया, टलता चला गया। हल्के हल्के जो इसकी सेना गई थी, खाना पानी जितना लेकर के गई थी वो भी खत्म होने लगा। अंदर ही क्या होने लगी, सेना कहने लगी कोई युद्ध वुद्ध नहीं होगा, हम नहीं करेंगे, हमें अब तबीयत उबीयत बेकार होने लगी, हम जा रहे हैं। तो ये समस्या उत्पन्न हो गई, इसका बहुत पैसा बर्बाद हो गया इधर। बोले कोई बात नहीं, दोबारा मैं युद्ध करने जाऊंगा। ये दोबारा चल दिया युद्ध करने के लिए। बेचारे इसको नहीं पता थी मेरी किस्मत और ज्यादा बेकार है। इसने कहा फिर से सेना बनाओ और बड़ी सेना बनाओ इस बार, और फिर एक कराचिल का युद्ध करने के लिए निकल पड़ा, लेकिन ये भी युद्ध नहीं हो पाया। इस बार क्या हुआ था, मौसम बेकार हो गया। इस बार क्या हो गया, मौसम बेकार हो गया। मौसम बेकार होने की वजह से युद्ध ही नहीं हो पाया। बोले यार बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई। तो आपको देखने को मिलेगा भैया इसकी किस्मत ही बड़ी खराब थी। तो इस वजह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मोहम्मद बिन तुगलक है, ये बेचारा परेशान में और ज्यादा परेशान हो गया। तो देखिए अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, अगर हम लोग बात करें कि देखिए यह है किसान, किसानों के लिए इसने हल और बैल है वो भी उपलब्ध कराए, लोन है वो भी उपलब्ध कराया जिसको तकाबी बोलते थे उस समय के लिए। फसल चक्र इसने प्रारंभ किया था कि जिससे उत्पादन बढ़ाया जा सके। ये सहिष्णु शासक था, जैसे कि होली, दीपावली, जैन संतों के लिए भी इसने संरक्षण दिया और विभिन्न प्रकार के जो त्यौहार होते थे अन्य धर्मों के लोगों के, उनमें ये पार्टिसिपेट करता था। इबन बतूता है, उस इबन बतूता है ना जो मोरक्को का आ, मतलब एक तरह से मतलब यात्री था मोरक्को का। तो इब्न बतूता के लिए इसने काफी ऊंचे पद भी दिए थे, बाद में इसे अपना चीन भी भेजा था अपना दूत बना करके, लेकिन बाद में इसी इब्न बतूता से इसका मतलब मतभेद हो गया था, तो इसको उठा करके जेल में भी कुछ दिनों के लिए डलवा दिया था। तो इब्न बतूता है, रेहला नामक इसने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा है, तो ये ध्यान रखिएगा इब्न बतूता किससे संबंधित है, कौन सा इसने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा है। फिरोज शाह तुगलक आता है इसके बाद में, तो फिरोज शाह तुगलक होता है, ये मोहम्मद बिन तुगलक होता है ना, उसकी योजनाओं की वजह से, उसकी योजनाओं की वजह से समस्याएं बहुत उत्पन्न हो जाती हैं। जैसे कि फेस वैल्यू पर आधारित इसने क्या किया, फेस वैल्यू पर आधारित इसने मुद्रा स्टार्ट की थी, उससे समस्याएं बहुत उत्पन्न हुई थी। इसने दक्षिण में डायरेक्ट रूल करने का प्रयास किया था, उससे भी समस्याएं बहुत उत्पन्न हुई थी। और युद्ध वियुद्ध में इसने पैसा बहुत बर्बाद कर दिया, उससे भी बहुत समस्याएं उत्पन्न हुई थी। तो फिरोज शाह तुगलक था बेचारे को राजगद्दी तो मिली, लेकिन उससे ज्यादा समस्याएं मिली, उससे ज्यादा समस्याएं मिली। तो मोहम्मद बिन तुगलक की जो योजनाओं की वजह से समस्याएं उत्पन्न हुई, उससे राजद्रोह की जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। तो अब राजद्रोह को समाप्त करने के लिए इसने कई सारे कदम उठाए। पहले तो इसने 24 से 23 कर थे उनको समाप्त कर दिया, बोले कि समाप्त करो भैया कर, इतना ज्यादा कर वर ना लगाओ जिससे क्या हो थोड़े लोगों को राहत मिले। आपको देखने को मिलेगा कि देखिए इसने इसने समानता जो टैक्स लगाए थे वो पांच प्रकार के समानता टैक्स लगाए थे। एक था खराज, खुम्ब, जजिया, जकात और नहर सिंचाई के लिए टैक्स लगाए इसने। तो देखिए हम लोग देख लेते हैं कि टैक्स कौन सा था। तो खराज, जो खराज था ना वो भू राजस्व था, मतलब भूमि के ऊपर जो लगता था टैक्स उसको भू राजस्व बोलते हैं। इसी तरह से खुम्स था। खुम्स क्या होता है, युद्ध करने गए, युद्ध करने गए जो माल लूट करके लेकर के आए, सोना चांदी लूट करके आए, उस सोना चांदी को बांटा जाता था, उसी को बोलते थे खुम्स बोलते थे। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो सैनिकों के लिए चार बटे पांच भाग मिलता था जितना लूटा है, और एक बटे पांच भाग वो स्टेट के लिए जाता था। पहले जो राजा थे वो उल्टा लेते थे, सुल्तान थे वो उल्टा लेते थे। इसने क्या कर दिया था, मतलब आ, मतलब जो सुल्तान पहले के सुल्तान जो लेते थे उस व्यवस्था को विपरीत कर दिया, क्योंकि पहले स्टेट थे वो चार बटे पांच भाग अपने पास रखते थे और सैनिकों के लिए एक बटे पांच भाग मिलता था, कहते थे बेटा तुम मौज करो जा करके। तो ये चीज है क्योंकि बहुत मेहनत किए हो तुम। इसी तरह से जजिया होता था। देखिए जजिया है वो जो ब्राह्मण होते थे उन पर लगाया जाता था कि भैया तुम्हारी सुरक्षा के लिए हम लगा रहे हैं। इसी तरह से जकात आप लोगों को देखने को मिलेगा, जकात है वो लगाया जाता था मुसलमानों के ऊपर केवल लगाया जाता था, जो मुस्लिम होते थे उन पर लगाया जाता था, 2.5% की दर से ये लगाया जाता था, धर्म उर्म के प्रसार के लिए लगाया जाता था ये। इसके अलावा आप लोगों को देखने को मिलेगा नहर सिंचाई, नहर सिंचाई 10% टैक्स लगाया जाता था, जिसको सक सके हर्ब के नाम से जानते थे। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा इसने बहुत सारे सुधार भी किए, अन्य सुधार किए, जैसे इसने हॉस्पिटल की व्यवस्था की, हॉस्पिटलों की स्थापना कराई जिसको दरुल सरफा के नाम से जानते हैं। मतलब जैसे आज हॉस्पिटल है तो वैसी हॉस्पिटलों की स्थापना कराई थी, लेकिन उस समय इनको क्या बोलते थे, ये दरुल सरफा के नाम से इसको जानते थे। बेरोजगारी दफ्तर भी इसने स्टार्ट किया था। साथ में दीवान ए खैरात, देखिए दीवान ए खैरात क्या था, यहाँ पर जो गरीब लड़कियां होती थी उन गरीब लड़कियों की शादी करने के लिए इसने एक विभाग की स्थापना की थी जिसको दीवान ए खैरात के नाम से जानते हैं। इसी तरह से इसने कम से कम लगभग में इसने 1200 जो बाग बगीचे हैं उनकी भी स्थापना कराई थी, मतलब बाग बगीचे लगवाई थे। और इसने जौना खा, जो जौनपुर आप लोगों को शहर देखने को मिलेगा, मोहम्मद बिन तुगलक अपने पूर्वजों की याद में, मोहम्मद बिन तुगलक की याद में जौना खा नामक एक शहर की स्थापना की थी जिसको जौनपुर के नाम से आप लोग जानते होंगे। साथ में फिरोजाबाद है जो यूपी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से हरियाणा में जो फतेहाबाद है, हिसार है, उसकी भी स्थापना की थी। तो देखिए कुछ कुछ आप लोगों के लिए स्थान देखने को मिलेंगे, मतलब जो वर्तमान में आप लोगों को जिले भी देखने को मिलेंगे, इनकी स्थापना की थी। और उत्पादन बढ़ाने के लिए इसने कई सारे प्रयास किए थे। साथ में उत्पादन को बढ़ाने के लिए, उत्पादन को बढ़ाने के लिए इसने जो दास ए बंदगान है वो प्रारंभ किया था। दास ए बंदगान के अंतर्गत यहाँ पर अस्सी हजार दास उपलब्ध कराए थे। समझ सकते हैं कि मध्यकाल में दास प्रथा कितनी ज्यादा चरम पर होगी कि आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर ही अस्सी हजार दास अकेले देखने को मिलेंगे, अकेले इतने दास देखने को मिलेंगे, मतलब बाग बगीचों में काम करने के लिए। और इसने जो इक्ता व्यवस्था थी, अभी हम आप लोग इक्ता व्यवस्था के बारे में बताए थे, इक्ता को इसने बजह में बदल दिया। आप लोग देखने को मिलेगा इक्ता व्यवस्था को बजह में बदल दिया। और जो बजह का मालिक होता था, जैसे इक्ता का मालिक होता था उसको इक्तादार बोलते थे, बजह का मालिक होता था उसको बजहदार बोलते थे। और जो इक्ता को बजह क्यों बोला इसने, इक्ता को बजह इसलिए बोला क्योंकि इसको वंशानुगत बना दिया गया था, क्योंकि इक्ता व्यवस्था थी वो वंशानुगत नहीं थी। इक्ता व्यवस्था वंशानुगत नहीं थी, यानी कि जो व्यक्ति है उसके बच्चे के लिए जरूरी नहीं वो इक्ता मिले, मिल भी सकता था और नहीं भी मिल सकता था क्योंकि वंशानुगत नहीं था। अब देखिए यहाँ पर क्या है, उसके बच्चे को बच्चे के बच्चे को बच्चे को मिलता रहेगा, जो बजह व्यवस्था थी। इसी तरह से हम लोग बात करें तो देखिए यहाँ पर अब समाप्त हो जाता है। हम लोग अगर बात करें अब आगे जो सैयद वंश आता है, सैयद वंश बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, ये चौदह सौ चौदह सौ चौदह से लेकर के चौदह सौ इक्यावन के बीच में आता है। यहाँ पर देखिए खिरज वंश आता है, तो इसमें देखिए रैयती आला इसको बोला जाता है क्योंकि किसान का बहुत ज़्यादा हितैषी होता है और इसी को सैयद वंश का संस्थापक भी माना जाता है। फिर मुबारक शाह आता है, मोहम्मद शाह आता है, फिर आलम शाह आता है। ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद में देखिए लोधी वंश आता है। लोधी वंश थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, आप लोग देखने को मिलेगा चौदह सौ इक्यावन से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस तक आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि पंद्रह सौ छब्बीस के बाद में 1526 के बाद में जो मुगल वंश है उसकी स्थापना हो जाती है, क्योंकि बाबर आकर के आक्रमण कर देता है। तो लोधी वंश की अगर हम लोग बात करें तो बहलोल लोधी है वो आता है। बहलोल लोधी क्या करता है, लोधी वंश का संस्थापक इसे माना जाता है। ये आप लोग देखने को मिलेगा कि जो जौनपुर होता है उसको पुनः जीत लेता है, जो सरकी वंश होता है उससे जीत लेता है। इसी तरह से अगर हम लोग बात करें सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी भी महत्वपूर्ण होता है। देखिए सिकंदर लोधी है ये आगरा की स्थापना करता है और साथ में आगरा को ही अभी राजधानी बना देता है, क्योंकि आगरा अभी एक महत्वपूर्ण क्षेत्र के रूप में उभर करके आता है सामने। ये किसानों का हितैषी होता है, इसीलिए जो सिकंदर लोधी होता है ये माप जोख की प्रणाली को प्रारंभ करता है। और गजे सिकंदरी, जैसे कि आज भी हमारी जो मीटर मीटर चलता है, ऐसी वो गजे सिकंदरी है, वो एक पैमाना है, वो रिलीज करता है, मतलब जारी करता है। ओके, ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। उसके बाद में इब्राहिम लोदी आता है। इब्राहिम लोदी होता है ये अंतिम सुल्तान होता है, क्योंकि जो इब्राहिम लोदी होता है इसके बाद में मुगल वंश की स्थापना हो जाती है। इब्राहिम लोदी होता है। अब देखिए इधर आप लोगों को देखने को मिलेगा इब्राहिम लोदी के समय ही इधर बाबर आता है आक्रमण करने के लिए। देखिए जो बाबर आता है आक्रमण करने के लिए, क्योंकि इधर आप लोगों को देखने को मिलेगा पंजाब में होता है दौलत खां होता है, और राजपूत शासक इधर आप लोगों को देखने को मिलेगा राणा सांगा। राणा सांगा और पंजाब में दौलत खां हैं, ये दोनों बाबर के लिए निमंत्रण भेजते हैं, इनविटेशन भेजते हैं कि आओ बेटा तुम आकर के तुम इब्राहिम लोदी पर हमला करो। बाबर से बोलता है तुम हमला करो, हम लोग क्या करेंगे, अंदर ही अंदर तुम्हारा साथ देंगे। क्यों ये राणा सांगा और दौलत खां क्यों दूसरे को बुला करके आक्रमण कराना चाहते थे? क्योंकि ये दोनों बड़े चंट थे। ये दोनों सोच रहे थे कि यार हम कैसे ये कैसे हम यहाँ पर शासन स्थापित करें अपना। तो ये दोनों सोचते हैं कि यहाँ पर बाबर आएगा और बाबर इब्राहिम पर हमला करेगा और इब्राहिम पर हमला करके धन संपदा लूट करके चला जाएगा, ये चला जाएगा और फिर इब्राहिम लोदी है वो कमजोर हो जाएगा। अब जैसे ही ये कमजोर हो जाएगा फिर राणा सांगा ने सोचा कि हम इसके ऊपर हमला करके हम भैया यहाँ पर अपना शासन स्थापित कर लेंगे। इनकी ये थोड़ी सी मंशा थी। तो इन्होंने क्या किया, बाबर के लिए इनविटेशन दिया। बाबर बोला ठीक है भैया तुमने इनविटेशन दिया, हम तो वैसे ही आना चाहते थे। तो वो बाबर आता है और आक्रमण करता है 1526 में, और 1526 में आक्रमण करता है इब्राहिम लोदी की, इब्राहिम लोदी के साथ में युद्ध करता है। इब्राहिम लोदी किसी में मृत्यु हो जाती है। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ से मुगल वंश की स्थापना होती है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा इस तरह से। देखिए यहाँ पर क्या होता है, राणा सांगा होता है। इधर क्या होता है आप लोगों को देखने को मिलेगा आगरा। आगरा में कौन होता है, इब्राहिम लोदी का शासन होता है, ये सुल्तान होता है भाई। और इधर आप लोगों को पंजाब देखने को मिलेगा, पंजाब में कौन होता है, दौलत खान लोदी होता है। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये दोनों क्या करते हैं, बाबर को भैया काबुल में बाबर होता है उसको इनविटेशन दे देते हैं और इसी वजह से पानीपत का प्रथम युद्ध है वो हो जाता है। तो ये चीज आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। अभी हम लोग इसके बारे में सविस्तार में बात करेंगे, लेकिन पहले हम इधर थोड़ी सी व्यवस्था को देख लेते हैं, थोड़ी चीजों को समझ लेते हैं जो आप लोगों से पेपर में पूछे जा सकते हैं। देखिए अगर हम बात करें जो दिल्ली सल्तनत थी, यहाँ पर प्रशासनिक और राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी, फिर हम लोग मुगल वंश के ऊपर आएंगे। ओके, तो एक बार मैं एक बार क्लास चेक कर लेता हूँ कि क्लास रिकॉर्ड हो रही कि नहीं हो रही है।
ओके, क्लास रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रशासनिक व्यवस्था की बात करें तो इस समय जो प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, यहाँ पर जो प्रशासनिक व्यवस्था आप लोगों को देखने को मिलेगी वो केंद्रीकृत प्रशासन देखने को मिलेगा। टॉप में सुल्तान होता था, फिर उसके बाद में आप लोगों को देखने को मिलेगा सुल्तान के अंडर में बहुत सारे विभाग होते थे। जैसे अगर हम विभागों की बात करें, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा दीवान ए विजारत था, दीवान ए विजारत ये प्रशासन का काम देखता था। दीवान ए इंसा था, ये जो पत्राचार वाला जो मैटर था, मतलब लिखने पढ़ने वाला, जो भैया किसी के लिए किसी को लेटर भेजना है, कोई लेटर आया है, कोई मोहर लगानी है, कोई चीज़ है, तो वो दीवान ए इंसा है वो देखता था, पत्राचार वाला मैटर। साथ में दीवान ए आजिर आप लोग देखने को मिलेगा, मतलब एक तरह से सैन्य का कार्य देखता था और साथ में प्रशासन में भी हेल्प करता था, आप लोगों को देखने को मिलेगा। और सब्र ए सुदूर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये जो सब्र ए सुदूर था ये न्याय न्याय वाला विभाग था, मतलब न्याय देने का कार्य करता था। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद में केंद्र के बाद में जो व्यवस्था थी, केंद्र के बाद में जो व्यवस्था थी वो प्रांतीय व्यवस्था आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रांतों को जैसे आज जो स्टेट होते हैं हम उनको क्या बोलते हैं, प्रांत बोलते हैं, राज्य बोलते हैं, ऐसे ही उस समय इनको इक्ता बोला जाता था। यहाँ पर इक्ता व्यवस्था लागू थी आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर इक्ता के बाद आप लोगों के लिए देखिए यहाँ पर जिला प्रशासन था, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिख, जिले में जो इसका प्रमुख होता था, जिले का प्रमुख होता था, जैसे प्रांत का जो प्रमुख होता था, देखिए जो प्रांत का प्रमुख होता था उसको हम लोग इक्तादार बोलते थे। जिले का जो प्रमुख होता था उसको हम लोग सिख बोलते थे। जैसे डीएम अभी क्या होता है, एक तरह से जिले का प्रमुख होता है। इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा उसके बाद में जिले के बाद में जैसे आज वर्तमान में ब्लॉक होता है, वर्तमान में आज ब्लॉक होते हैं, ब्लॉक उस समय क्या होते थे, परगना होते थे, परगना होते थे। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा दो प्रमुख होते थे, एक एक अमील होता था और दूसरा मुंसिफ होता था। देखिए जो अमील है इसका काम होता था प्रशासन को देखना, वही मुंसिफ होता था इसका काम होता था राजस्व व्यवस्था को देखना, मतलब टैक्स वाला सिस्टम होता था वो ये मुंसिफ देखता था। ऐसे बगल में, ऐसे बगल में वो क्या करता था, अपना एक झोला दबाता था, कहता था अभी तक तुम्हारा धान कट गया है, अभी तक पैसा नहीं भिजवाया, वरना सुल्तान के लिए अभी भिजवाते हैं, और पान खाता रहता था। ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। ब्लॉक के बाद जैसे आज विलेज सिस्टम है, मतलब गांव होते हैं, वैसे ही आप लोगों को उस समय भी ग्रामीण देखने को मिलेंगे। इसमें एक पटवारी होता था, पटवारी का काम था ग्रामीण क्षेत्र में प्रशासन को देखना, और मुंसिफ होता था, इस मुंसिफ का काम होता था टैक्स वाले सिस्टम को देखना, मतलब राजस्व वाले सिस्टम को देखना इसका काम होता था। तो ये क्या था, प्रशासन इस प्रकार का आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर अगर हम बात करें टैक्स सिस्टम व्यवस्था की बात करें, राजस्व व्यवस्था की बात करें, तो देखिए जो राजस्व व्यवस्था थी उसमें देखिए एक आप लोगों को उश्र देखने को मिलेगा। देखिए जो उश्र था, उश्र आप लोगों को देखने को मिलेगा, ए ये जो मुस्लिम लोग होते थे उनके ऊपर लगाया जाता था भू भू राजस्व। और इसी तरह से देखिए उश्र और खराज, ये दो थे टैक्स थे, उश्र और खराज ये दो टैक्स लगते थे। ये दो दोनों टैक्स क्या थे, भू राजस्व थे। लेकिन उश्र हम उसको बोलते थे जो मुसलमानों के ऊपर लगते थे, और हम खराज उसको बोलते थे जो गैर मुसलमानों के ऊपर लगते थे। बस इतना ही अंतर था और कोई अंतर नहीं था। लेकिन देखिए जो उश्र और खराज हैं, इसमें जो निर्धारण की व्यवस्था थी, टैक्स कितना लगेगा, किस रेट से लगेगा, कैसे लगेगा, तो उसके लिए यहाँ पर चार व्यवस्थाएं अपनाई जाती थी। कौन सी चार व्यवस्थाएं अपनाई जाती थी, ध्यान से सुनिएगा। देखिए जो यहाँ पर टैक्स को निर्धारित करने, कौन से टैक्स, भू राजस्व की बात कर रहे हैं। भू राजस्व निर्धारित करने की जो व्यवस्था थी वो एक बटाई थी। देखिए बटाई थी, इस बटाई को भी तीन तरह से बांटा जाता था। तीन तरह से आप लोगों को ये बटाई देखने को मिलेगी, मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे देखिए जो ये बटाई थी ना, यहाँ पर आप एक बटाई कैसे की जाएगी, बटाई होती थी एक खेत बटाई होती थी, खेत बटाई, दूसरी लंग बटाई और तीसरी होती थी रास बटाई। जो खेत बटाई होती थी इसमें क्या किया जाता था, जैसे फसल अभी खड़ी ही है, फसल पक गई है और फसल क्या है, खड़ी हुई है, अभी फसल को काटे नहीं गया है, बिना कटे फसल को ही बांट दिया जाता था कि जैसे कि ये ये खेत है, इसमें क्या है, इस तरह से फसल है लगी हुई, क्या है, इस तरह से फसल लगी हुई है। अब इसमें फसल लगी हुई है, इसमें बोल दिया गया भैया ये वाला जो इतना भाग है ये क्या हो जाएगा भैया, टैक्स के रूप में चला जाएगा। अभी फसल कटी नहीं है भैया कि इधर का क्या है, ये टैक्स के रूप में हो गया, और इधर क्या है भैया तुम रख लो, तुम किसान हो, तुमने मेहनत की है, तुम इतना रख लो। तो इसी को बोलते थे खेत बटाई बोलते थे। ये भी क्या है, एक भू राजस्व है। और इसी तरह से एक लंक बटाई होता था। लंक बटाई में क्या होता था भाई, फसल है उसको काटो, काटने के बाद भैया झोरो, झोरने के बाद जो अनाज निकलता है उसका हम बंटवारा करेंगे। अब देखिए जैसे कि आपको देखने को मिलेगा, जब हम अनाज को काटे और मानते हैं दस क्विंटल, दस टन मान लेते हैं, दस टन क्या निकला, गेहूं निकला। इस दस टन गेहूं का बंटवारा कर लिया जाएगा, इसी को बोला जाता था लंक बटाई। अभी अनाज को फ्रेश नहीं किया गया, उसमें कूड़ा कचड़ा सब था, अभी फ्रेश नहीं किया गया अनाज को। धान झोरा, झोरने के बाद जितना निकला दस को दस टन निकला, दस टन में से बोला भैया जितना तुमको ले जाना है टैक्स के रूप में ले जाओ, और शेष बच रहा है वो हमारे पास छोड़ जाओ। तो उसको बोलते थे लंक बटाई बोलते थे। एक होता था रास बटाई होता था। रास में क्या करते थे, रास बटाई के अंतर्गत बोला किसान से, बोला भैया तुम फसल उगाओ, फसल को काटो, काटने के बाद उसको झोरो, झोरने के बाद उसको सहलाओ, सहलाने के बाद एकदम फ्रेश करो, कोई इसमें अशुद्धि नहीं होनी चाहिए। अशुद्धि का मतलब भैया कूड़ा कचड़ा मिट्टी विट्टी नहीं होनी चाहिए, हमको फ्रेश एकदम अनाज दो। तो उसको बोलते थे रास बटाई बोलते थे। ओके, तो ये समझ गए आप लोग। तो देखिए भू राजस्व व्यवस्था में, भू राजस्व व्यवस्था जो थी उसमें एक बटाई व्यवस्था थी। बटाई तीन प्रकार से की जाती थी।
और इसी तरह से एक आप लोगों को देखने को मिलेगा भू राजस्व निर्धारण की जो व्यवस्था थी, एक तो बटाई थी, दूसरी कौन सी थी, कानकूत थी। कानकूत में क्या कर लिया जाता था, एक तरह से अंदाजा लगा लिया जाता था, अंदाजा लगा लिया जाता था कि भाई देखिए जो आपका गांव है, इस पूरे गांव से क्या किया जाएगा, देखिए पूरा गांव है, यहाँ से 50 टन है वो अनाज ले जाया जाएगा। एक अंदाजा लगा लिया जाता था कि भैया ये गांव है, ये 100 हेक्टेयर भूमि में आता है, 500 हेक्टेयर भूमि में आता है, इस तरह से मतलब मान लिया कि इतने क्षेत्र में आता है, इतने बीघे में आता है, जो भी वहां पर माप जोख की जो प्रणाली चलती होगी उसमें वो लोग बोलते होंगे। तो इतना एक अंदाजा लगा लिया जाता था, अंदाजा लगा करके बोल दिया जाता है, इसी को बोलते हैं कान कूद। हम कहते नहीं भैया कूद लो, कूद लो कितना, कितने का ये, ये गाड़ी है, ये मकान है, कूद लो। जब आप लोगों ने कभी नीलामी होते हुए देखा होगा या सुना होगा तो बोला जाता है कि इस मकान को कूदो भाई कितने का बैठ रहा है, तो कहते हैं भाई हमने कुताई की है यहाँ पर 1 लाख, तो वो दूसरा कहता था 1 लाख एक, 1 लाख दो, तो वो आपने सुना होगा। तो वही चीज क्या है, कानकूत है। इसके अलावा एक मसात होता था, जो मसाहत जो है, मसाहत में क्या होता था, नाप जोख किया जाता था। ये अलाउद्दीन ने प्रारंभ किया था, माप जोख प्रणाली प्रारंभ की थी। इसमें क्या भैया, ये गांव है भाई, इसमें देखा जाएगा कितना है, अंदाजा नहीं लगाया जाएगा, पूरा जो पैमाना है उस पैमाने से एक एक कठिया ऐसे मापा जाएगा, मापने के बाद बताया जाएगा भैया कितना अनाज लेना है। तो इसी को बोलते थे मसाहत बोलते थे। और देखिए इसी तरह से एक होता था मुक्तई होता था। मुक्तई क्या होता था, आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये दोनों का मिश्रित रूप होता था। दोनों का क्या होता था, ये मिश्रित रूप होता था, इसी को बोलते थे मुक्तई बोलते थे। जैसे कि अब पूरा गांव है भाई, अब पूरा गांव है, अब पूरे गांव को इस तरह से नहीं मापा जाता था। अब इसमें क्या किया जाता था, जैसे कि एक खेत है, एक खेत है, अब खेत है, इसमें देखिए मसाद में क्या किया जाएगा भैया, पूरा एकदम मापतोल किया जाएगा। मापतोल करने के बाद देखा जाएगा भैया जितना अनाज हुआ उस अनाज में से इतना अनाज इधर जाएगा। अब इसमें क्या होता था मुक्तई में, जैसे कि मानते हैं कोई गांव है उसमें 100 हेक्टेयर भूमि है, फॉर एग्जांपल के लिए कितना 100 हेक्टेयर भूमि है। अब क्या 100 हेक्टेयर भूमि का अनाज नापते नापते भैया परेशान हो जाएंगे, तो क्या किया जाएगा, एक हेक्टेयर भूमि है, एक हेक्टेयर भूमि है, इसमें से अनाज काटा गया और मानते हैं यहाँ पर 10 टन अनाज निकला, 10 टन अनाज निकला, तो मान लिया जाएगा भैया ये ये सौ, सौ हेक्टेयर भूमि है, एक हेक्टेयर में जब हमने यहाँ पर 10 टन निकाला तो चलो थोड़ा हमने माप लिया, अब थोड़ा क्या है हम इसमें अंदाजा लगा लेंगे कि भाई देखिए जब एक हेक्टेयर में 10 टन अनाज निकला है तो 100 हेक्टेयर में कितना निकलेगा, आपको देखने को मिलेगा 1000 टन है, 1000 टन है वो अनाज निकलेगा। मतलब हमने थोड़ा सा मापा और थोड़ा सा क्या कर लिया, अंदाज लगा लिया, यानी कि ये दोनों का मिक्सअप रूप देखने को मिलेगा। इसी को बोलते थे मुक्तई बोलते थे, इसी को क्या बोलते थे, मुक्तई बोलते थे। देखिए तो ये चीज देखने को मिलेगा। तो देखिए जो भू राजस्व था तो भू राजस्व की ये व्यवस्थाएं थी। इसके अलावा एक था खुम्स था, खुम्स था, खुम्स था, इसमें देखिए युद्ध में जो लूटा गया माल होता था उसका उस पर टैक्स लगता था। जकात आप लोगों को देखने को मिलेगा, जकात है वो जो मुस्लिम होते थे उनके ऊपर जकात लगता था, जजिया लगता था जो गैर मुस्लिम थे उनके ऊपर जजिया लगता था।
तो ये टैक्स व्यवस्था थी। इसके अलावा अगर हम बात करें, देखिए भू राजस्व भूमि की बात करें तो भूमि आप लोगों को एक देखने को मिलेगा। देखिए एक इक्ता व्यवस्था चलती थी जिसको हम इक्तादार बोलते थे। इक्ता व्यवस्था क्या होती है, जो अभी हम आपको पता है भूमि का एक हिस्सा, इसका इस पर जिसका स्वामित्व होता था उसको बोल देते हम इक्तादार। इक्तादार को कुछ जिम्मेदारियां भी सौंपी जाती थी, जैसे इक्तादार से बोला जाता था भाई आपको जो क्षेत्र दिया गया उसमें शांति व्यवस्था बनाए रखो, जो तुम तुम्हारे पास पैसा आया है उससे सैन्य खर्चा निकालो, साथ में अपना खर्चा भी निकालो, बीवी बच्चों का भी खर्चा निकालो, बीवी के लाली लिपस्टिक का भी पैसा निकालो, फिर भैया जो पैसा शेष बच जाता है वो ऐसा करो वो राजा के लिए भेज दो, उसी को फबाजिल बोला जाता था। और ये आप लोगों को देखने को मिलेगा ये वंशानुगत नहीं था, ओके। लेकिन जो फिरोज शाह तुगलक था, फिरोज शाह तुगलक ने इक्ता व्यवस्था को वजह व्यवस्था में बदल करके इसको वंशानुगत कर दिया था। तो फिरोज शाह तुगलक वाली जो चीज है वो आप लोगों को ध्यान रख लेनी है। इसी तरह से एक और व्यवस्था थी खालसा भूमि, आप लोगों को देखने को मिलेगी। खालसा भूमि में एक अधिकारी को नियुक्त किया जाता था, वो अधिकारी उसका काम सिर्फ होता था कि इस क्षेत्र से टैक्स को वसूलना, वसूलने के बाद डायरेक्ट उसको किसके पास भेज देना, सुल्तान के पास भेज देना। यानी कि यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो अधिकारी होता था उसे वसूली गए, जो वसूली गई जो टैक्स वसूला वसूला गया जो हिस्सा होता था उसमें से उसको हिस्सा नहीं मिलता था, बल्कि इसके लिए वेतन मिलता था। वेतन कौन देता था? सुल्तान देता था इसको वेतन। तो ये अधिकारी होता था, इसका काम सिर्फ होता था टैक्स को वसूलना, इसी को बोलते थे खालसा बोल भूमि बोलते थे, एक खालसा भूमि बोलते थे। तो एक खालसा व्यवस्था भी थी। इसी तरह से मौर्य काल में आप लोगों को मैडम ने पढ़ाया होगा, मौर्य काल में इसी को सीता भूमि के नाम से जाना जाता था। इसी सीता भूमि को मध्यकाल में खालसा के नाम से जाना गया। बस इतना ही अंतर देखने को मिलेगा। इसी तरह से अगर हम लोग बात करें, देखिए यहाँ पर प्रशासन की बात करें तो देखिए जो प्रशासन है वो प्रशासन हिंदू और मुस्लिम दोनों के ऊपर आप देखिए प्रशासन होगा। तो देखिए आप लोग देखने को मिलेगा फौजदारी व्यवस्था जो थी ना वो तो सभी के लिए एक जैसी थी। फौजदारी मैटर कौन से होते हैं, जो मार कुटाई वाले होते हैं, खून खराबे वाले होते हैं, उनके लिए सभी के लिए नियम कानून एक जैसा था, चाहे हिंदू हो या मुस्लिम हो। लेकिन जो दीवानी मैटर थे, मतलब सिविल मैटर थे, उसमें व्यवस्थाएं अलग अलग थी। देखिए जो मुस्लिम लोग थे उन उनके लिए उनके लिए जैसे काजी होते थे, मौलवी होते थे, जो मुफ्ती होते थे, उनके अनुसार वो मतलब जो सिविल मैटर का निपटारा करते थे। वहीं जो हिंदू लोग थे उनके मामलों का निपटारा है पुराणों के हिसाब से, धर्मशास्त्रों के आधार पर, स्मृतियों के आधार पर निपटारा किया जाता था। देखिए वहीं अगर हम लोग बात करें, देखिए जो मुस्लिम लोग थे, मुस्लिम लोगों के लिए कई प्रकार की व्यवस्थाएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। जैसे कि सरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें जिसमें सरिया में क्या होता था, अगर कोई सिविल मैटर होता था उसका निपटारा है वो कुरान के हिसाब से किया जाता था। किसके हिसाब से? कुरान के हिसाब से। मतलब कुरान में क्या व्यवस्था है उस कुरान के व्यवस्था के हिसाब से उसको दंड दिया जाएगा या फिर उसका निपटारा किया जाएगा। इसी तरह से एक एक हदीस होता था। हदीस में क्या होता था, जो मोहम्मद साहिब हैं तो मोहम्मद साहिब की बोली गई जो बातें हैं जो उनकी कहानियां हैं उनके हिसाब से क्या होगा, जो मामला है उसका निपटारा किया जाएगा। उसी तरह से एक इज्मा था। इज्मा में क्या होता था, आपसी सहमति, जैसे पांच लोग हैं तो पांच लोग मिलकर के आपसी सहमति के आधार पर बोलते थे कि भैया इस मैटर में क्या डिसीजन दिया जाना चाहिए, उसको बोलते थे इज्मा व्यवस्था बोलते थे। वहीं एक था कियास, जो सबसे ज्यादा अच्छा था उस समय के लिए माना जाता है इसके लिए, क्योंकि यहाँ पर जो यहाँ पर जो एक तरह से मामलों का निपटारा किया जाता था वो सादृश्यता तर्क के आधार पर किया जाता था। मतलब किसी मतलब जो धर्म ग्रंथ है उसके आधार पर नहीं, बल्कि उस मैटर का निपटारा है वो इस आधार पर किया जाता था, सादृश्यता तर्क को के आधार पर तार्किक रूप से किया जाता था कि जो सामने दिख रहा है भाई इसमें किसके पक्ष में निर्णय होना चाहिए, भले ही धर्म ग्रंथों में कुछ भी बोला गया हो। यानी कि इसको सबसे ज्यादा आधुनिक माना जाता था, सबसे अच्छा सबसे अच्छा इसको माना जाता था। ओके, लेकिन इसका उपयोग कम किया जाता था। आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि उस समय भी आपको देखने को मिलेगा सादृश्यता तर्क, फैक्ट्स के आधार पर, तथ्यों के आधार पर निर्णय दिए जाते थे। लेकिन हल्के हल्के आप लोगों को देखने को मिलेगा कि उन चीजों को दबा दिया जाता है भाई, क्योंकि जो पुरुष होते हैं, पुरुष अपने पक्ष में हमेशा निर्णय लेते हैं। पुरुष पुरुष क्या होते हैं, हमेशा अपने पक्ष में निर्णय लेते लेते उन चीजों को कहते हैं भैया धर्म ग्रंथों से जोड़ देते हैं। पुरुष पुरुष की नस्ल होती ही ऐसी है। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि अगर हम बात करें यहाँ पर तकनीकी परिवर्तनों की, तो बहुत सारे तकनीकी परिवर्तन भी आए थे। जैसे कि देखिए गियर युद्ध जो अरघट होता है उसका उपयोग किया गया, जो गेहूं के उत्पादन के लिए इसका उपयोग किया जाता था। चरखे का उपयोग किया जाता था, रेशम पालन है वो किया जाने लगा, कागज है, कागज का यहाँ पर आ, मतलब यूज होने लगा प्रशासन के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में। इससे विकास तेजी से हुआ क्योंकि कागज के आगमन से सब कुछ आसान हो गया। कंपास भी आया, साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा कालीन जो कालीन उद्योग है वो भी काफी ज्यादा आ, मतलब प्रचलित हुआ। भवन में भी आप लोग देखने को मिलेगा जो सुर्खी और चूना, गुम्बद, मेहराव है, इस प्रकार की आप लोगों के लिए देखने को मिलेगा कि भवन निर्माण प्रणालियां हैं वो प्रारंभ हुई। आप लोगों ने आर्ट एंड कल्चर में पढ़ा होगा। अगर हम लोग बात करें देखिए यहाँ पर, अगर हम बात करें सामाजिक व्यवस्था की, तो अगर हम देखें सामाजिक दृष्टि से तो जो एक काल था यहाँ पर पतन देखने को मिलेगा, लेकिन वहीं पर अगर हम लोग आर्थिक क्षेत्र में बात करें तो यहाँ पर उत्थान देखने को मिलता है। अगर हम लोग बात करें देखिए आर्थिक क्षेत्र में, तो आर्थिक क्षेत्र में व्यापार है वो बड़ा था। जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा ढाका का मलमल, ढाका का मलमल था वो बहुत ज्यादा फेमस देखने को मिलेगा। इसी तरह से राजस्थान और बयाना जो आप लोग देखने को मिलेगा, यहाँ पर नील नील का उत्पादन बहुत ज्यादा होता था। मुल्तान है वहां पर वस्त्रों के लिए बहुत ज्यादा फेमस था। इसी तरह से विदेशी व्यापार है वो भी बड़ा था। नगरीकरण है, जैसे कि बहुत सारे नगरों की स्थापना हुई थी, जैसे दिल्ली हो गया, कड़ा हो गया, लखनौती हो गया, यहाँ पर बयाना हो गया, और सरखेज आप लोग देखने को मिलेगा, मुल्तान देखने को मिलेगा, लाहौर देखने को मिलेगा, अजमेर देखने को मिलेगा। इस तरह के विभिन्न नगरों की स्थापना हुई। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम समाज की बात करें तो हिंदू धर्म में आप लोगों को सती प्रथा है वो तेजी से बढ़ी। हिंदू धर्म में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि बाल विवाह है उसकी समस्या बढ़ी, साथ में आप लोगों को दास प्रथा है, विधवाओं की दयनीय स्थिति होने लगी। इसी तरह से ऐसा नहीं है केवल हिंदू धर्म में आप लोग देखने को मिलेगा, मुस्लिम धर्म में भी सेम समस्याएं थी। जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर भी आप लोगों को जो पर्दा प्रथा आप लोगों को देखने को मिलेगी, महिलाओं की स्थिति में यहाँ पर गिरावट आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ है, इसी वजह से बोला जाता है कि ये जो काल था वो वो सामाजिक दृष्टि से कहीं ना कहीं पीछे खींच करके ले गया, लेकिन आर्थिक दृष्टि से थोड़ा सा आगे ले गया। अब देखिए जो आप लोगों को दिल्ली सल्तनत देखने को मिलेगा वो तो अब समाप्त हो गया, अब मुगल काल प्रारंभ होता है। चलिए हम लोग थोड़ा सा मुगल काल के ऊपर आते हैं और आप लोगों को बताते हैं मुगल काल के बारे में। देखिए मुगल काल है, इस, इसका जो प्रारंभ है 1526 में होता है। 1526 से लेकर के 1707 तक माना जाता है। कहीं कहीं पर आप लोगों को 1757 भी देखने को मिलेगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं 1757 बहुत प्रमुख काल होता है। ईस्ट इंडिया कंपनी हल्के हल्के यहाँ से अपने पैर जमाना अब स्टार्ट कर देती है। अब यहाँ से क्योंकि बंगाल, बिहार, उड़ीसा की उसको यहाँ से दीवानी मिल जाती है और हल्के हल्के वो बंगाल से अपना प्रशासन प्रारंभ कर देती है, इसीलिए 1757 तक भी माना जाता है। लेकिन हम लोग यहाँ पर 1707 तक देखेंगे, क्योंकि 1707 इसलिए डेट महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि जो ये काल होता है 1707 का जो समय होता है, यहाँ पर औरंगजेब है, जब उसकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद में बहुत सारे औरंगजेब के उत्तराधिकारी आते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, उतने सक्षम नहीं होते हैं, वो अब महत्वाकांक्षाओं को पूरा नहीं कर पाए। इस वजह से बहुत तेजी से उनका पतन हो गया। इस वजह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर 1707 तक ही महत्वपूर्ण देखने को मिलेगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि आखिर मुगल काल की मुगल काल कैसे प्रारंभ होता है, भारत में मुगलों का आगमन कैसे होता है। अगर हम बात करें मुगलों के आगमन की बात करें तो देखिए बाबर है वो मुगल वंश की स्थापना करता है। मुगलों के शासन की स्थापना कौन करता है भारत में? बाबर करता है। बाबर होता है, इसकी थोड़ी सी स्टोरी बताते हैं। बाबर नाम ही है इसका बब्बर, आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे देखिए जो आप लोगों को देखने को मिलेगा फरगना और काबुल में भाई ये होता है। फरगना और काबुल में जब ये बाबर होता है तो आपको देखने को मिलेगा, देखिए फरगना और काबुल में बहुत सारे युद्ध करता है, लेकिन इसको उतना ज्यादा सफलता नहीं मिल पाती, वहां पर ये खुश नहीं होता है, इसको सफलता नहीं मिल पाती, ये अपना जीवन संघर्ष के रूप में ही जीवन यापन कर रहा था बेचारा बाबर, क्योंकि इसको बहुत सारी इसके सामने चुनौतियां थी। अब देखिए यहाँ पर बाबर बेचारा जब चुनौतियों से जूझ रहा था, उसी बीच क्या था, इसके हाथ में एक तरह से एकदम लॉलीपॉप लग जाता है। इसके पास में लॉलीपॉप के रूप में एक निमंत्रण आता है। निमंत्रण आता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसको इनवाइट किया जाता है। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि दौलत खां, जो दौलत खां लोधी आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो इसको इनवाइट करता है। और आप लोगों को देखने को मिलेगा चाचा जो होता है, सुल्तान का चाचा जो होता है, आलम खां जो होता है, आलम खां होता है वो भी इसको इनवाइट करता है और साथ में राणा सांगा जो होता है वो भी इसको इनवाइट करता है। तो ये चीज़ है, ये चीज़ आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। जो देखिए जो इब्राहिम लोदी होता है तो इब्राहिम लोदी का जो चाचा होता है वो सोचता है कि अगर ये चला गया तो भैया शासन की गद्दी मुझे मिल जाएगी। राणा सांगा बोल रहा था कि भैया अगर इब्राहिम लोदी कमजोर हो गया तो भारत में शासन हमारा स्थापित हो जाएगा। सब अपनी अपनी खीर पकाने के चक्कर में थे और बाबर बोला कि चलो ठीक है, मुझे तुम लोग सपोर्ट कर रहे हो, वैसे भी मैं बैठे बैठे इधर पक गया हूँ, इधर तो मेरी दाल गली नहीं रही है काबुल में और फरगना में, चलो मैं तुम्हारे इधर आ जाता हूँ। तो देखिए वो आता है और आकर के युद्ध करता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा 1526 में। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये 1526 से पहले भारत में नहीं आया आक्रमण करने के लिए, भारत में पहले भी ये आक्रमण करने के लिए आया था, तभी तो ये लोग जानते थे बाबर को, वरना जानते ही नहीं। बाबर है इससे पहले 1519 में आता है। कितने में? 1519 में आता है। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए जो भेरा का किला है, भेरा के किला में आकर के आक्रमण करता है और उसको जीत भी लेता है, लेकिन ये धन संपदा लूट करके यहाँ से चला जाता है। अब ये जो ये लोग होते हैं ये सोचते हैं जैसे बाबर पहले आया था, आक्रमण किया था और फिर पहले की तरह लौट गया था, ऐसे फिर से लौट जाएगा। देखिए अगर हम बाबर की पहले बात करें, अगर हम बाबर की बात करें तो बाबर का जो पिता था वो उमर उमर शेख मिर्जा देखने को मिलेगा। जो उमर शेख मिर्जा था ना, ये तैमूर तैमूर लंग वंश जो था, तैमूर लंग वंश था, उसका पांचवें पीढ़ी का ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसका पिता तैमूर लंग वंश का, सूरवीरों का खीर खून इसके अंदर। साथ में आप लोग देखने को मिलेगा यहाँ पर जो यहाँ पर कुतलुग निगार, देखिए जो कुतलुग निगार खां इसकी मम्मी थी, मतलब बाबर की मम्मी थी, ये मंगोल वंश से थी। अब मंगोल वंश है चंगेज खां का वंश, हम लोग समझ रहे हैं ना, चंगेज खां का वंश, तो उसकी चौदहवीं पीढ़ी, चौदहवें नंबर की आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो मतलब दो दो सूरवीरों का, मतलब योद्धा थे, सूरवीर थे भाई वो लोग, उनका खून इसकी रगों में दौड़ रहा था। और आप लोगों को देखने को मिलेगा कि भाई ये आता है फिर यहाँ पर आकर के युद्ध करता है, ये चार प्रमुख युद्ध करता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा पहला जो ये युद्ध करता है पानीपत का युद्ध करता है भाई, पानीपत में युद्ध करता है यहाँ पर बाबर, और दूसरी तरफ आप लोगों को देखने को मिलेगा इब्राहिम लोदी होता है। जहां बाबर की सेना होती है बहुत छोटी सी, एक तरफ बाबर की सेना होती है बहुत छोटी सी, दूसरी तरफ आप लोगों को देखने को मिलेगा इब्राहिम लोदी की सेना होती है बहुत बड़ी। आपको जो बाबर होता है वो सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हजार सैनिकों के साथ में आता है, पंद्रह हजार सैनिक इतने कम। दूसरी तरफ लोदी होता है, इब्राहिम लोदी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब देखिए जो इब्राहिम लोदी होता है इसकी छोटी मोटी नहीं बल्कि आपको देखने को मिलेगा एक लाख की सेना होती है, मतलब एक लाख की सेना होती है। और इसकी सेना में हाथी घोड़ा बहुत ज्यादा होते हैं, हाथी घोड़ा इब्राहिम लोदी की सेना में हाथी घोड़ा बहुत ज्यादा होते हैं।
और इब्राहिम लोदी की सेना में घोड़ा ज्यादा होते हैं और इसकी सेना में मतलब ऊंट और हाथियों की संख्या बहुत ज्यादा होती है। अब आपको देखने को मिलेगा कि देखिए बाबर आता है, बाबर तो पहले थोड़ा सोचता है यार कैसे जीतेंगे कैसे जीतेंगे, लेकिन इब्राहिम लोदी को नहीं पता होता है कि भैया अंदर ही अंदर सब घुसपैठ हो चुकी है। जो सेनापति थे, विभिन्न सैनिक थे, वो सब क्या थे, बाबर के अन, मतलब एक तरह से अंदर ही अंदर मिले हुए थे, वो अपनी पूरी क्षमता के साथ एक तो नहीं लड़ रहे थे। दूसरा आप लोग देखने को मिलेगा बाबर की टेक्नोलॉजी थी, वो जो पद्धति थी, रणनीति थी लड़ने की, वो बहुत ज्यादा अच्छी थी। इसने जो तकनीकी जो अपनाई थी वो आप लोग देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो तुलगमा व्यवस्था थी और साथ में जो रूमी रणनीति थी इसको अपनाया था। ये जो रूमी रणनीति जो होती है, तुगलमा जो रणनीति होती है, क्या होती है, वैसे जो उस्मानिया लोग होते थे वो इस रूमी रणनीति का उपयोग करते थे। इसमें क्या होता है आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मतलब चारों ओर से अपने आप को प्रोटेक्ट किया जाता है। एक तरफ बाबर था, उसके पीछे इस तरह से घर थे, तो घरों से उसको सुरक्षा मिल गई थी। एक तरफ आपको देखने को मिलेगा इसी तरह से एक तरफ खाई थी बहुत गहरी, मतलब खाई थी, एक तरफ थी इस तरह से नहर थी, और सामने उसने क्या लगा दिया था, इस तरह से तोहफे लगा दी थी। मानते हैं तोहफे, हम मुझे ऐसी तोहफे बनाना आता है, तो ये मानते हैं क्या है, इस तरह से तोहफे थी। इसने क्या लगा दी, इस तरह से तोहफे लगा दी सामने, और इसने अपने आप को बहुत अच्छे से सुसज्जित रूप से बनाया। आगे इसने घोड़े लगा दिए, फिर उसके बाद में इसने इस तरह से मतलब ऐसे त्रिकोण टाइम में बनाई जाती है, तो इस तरह से यानी कि तीन ओर से इसको सुरक्षा मिल गई। आगे से हमला करना था, इधर था जो इब्राहिम लोदी है उसकी सेना, इधर बड़े बड़े हाथी ऐसे खड़े हुए थे। मानते हैं ये क्या है, बड़े बड़े हाथी ऐसे खड़े हुए, एक विशाल सेना है। और साथ में जो जो बड़े बड़े सेनापति हैं, बड़े बड़े जो अधिकारी हैं, वो सब मैक्सिमम है वो इधर मिले हुए, आधे तो इसके साथ में तो आधे अच्छे से लड़ ही नहीं रहे। वो बोले कि बाबर से, भैया तुम तोप फूप लेकर के आए हो, हमारे इधर मत फेंक दियो। बोले कि हम इधर हैं, इधर हैं, इधर इधर मत फेंक दियो। बोले कि इधर इब्राहिम लोदी उधर ही सब फेंको। तो इसने तोप का मुंह क्या कर दिया भैया, एक तरफ कर दिया। बोले कि जिधर है इब्राहिम लोदी है उधर ही टारगेट करो, इधर तो ये सब अपने मिले हुए अपने दोस्ती लोग हैं। अब इधर क्या किया इसने, ताबड़तोड़ हमला कर दिया। आगे क्या थे, बड़े बड़े हाथी खड़े हुए थे, बड़े बड़े हाथी खड़े हुए थे। अब देखिए इस जो बाबर था ना, इसने फर्स्ट टाइम यहाँ पर तोपों का उपयोग किया। फर्स्ट टाइम भारत में तोपों का उपयोग बाबर ने किया। ये कभी कभार आपसे ऐसा पूछा जा सकता है क्या बारूद का उपयोग सबसे पहले बाबर ने किया? नहीं, पानीपत के प्रथम युद्ध में सबसे पहले बारूद का उपयोग नहीं किया गया था। बारूद का उपयोग पहले भी किया जाता था हमारे यहाँ, पटाखों के रूप में दक्षिण भारत में किया जाता था, लेकिन तोपों का उपयोग नहीं किया जाता था।
अब आप लोगों को देखने को मिलेगा कि तोहफे फर्स्ट टाइम इब्राहिम लोदी है, इसकी सेना थी बहुत ज्यादा आधुनिक नहीं थी, पुरानी परंपराओं पर आधारित थी। बड़े बड़े हाथी आगे लगा देता था, पीछे ऊंट लगा देता था, फिर पीछे पैदल सेना लगा देता था। अब इसने ताबड़तोड़ जब गोलों से हमला करना प्रारंभ किया, जब बड़े बड़े गोले जाकर के यहाँ पर धूम धूम जाकर के इस तरह से फटे, अब क्या हुआ, इसके लिए यही उल्टा पड़ गया। सामने से धमाधम की आवाज आ रही और जो हाथी थे वो दारू पिलाए जाते थे, पहले दारू पिला करके उनको क्या कर दिया जाता था, मगन कर दिया जाता था हाथियों को। अब जैसे ही बम फटे, ये हाथी पहली बार देखे इतने बड़े बड़े धमाके। युद्ध तो इन्होंने किए थे कई सारे हाथियों ने, लेकिन ऐसे युद्ध नहीं किए थे जिसमें इतनी भयानक भयानक आवाजें होती हैं। ये हाथी बिदक गए। बिदक का मतलब क्या हो गया, उल्टे पैर ये दौड़ने लगे। अब ये हाथी थे, इतने इतने बड़े हाथी इस तरह से उल्टे ही दौड़ने लगे। अब उल्टे उल्टे दौड़े तो इनके साथ में और जानवर भी पीछे पीछे दौड़े। अब ये हाथी अपनी ही सेना को कुचलने लगे। जब इनकी ही सेना जो थी वो तितर बितर हो गई। अब इनकी ही सेना तितर बितर हो गई। अब आपको पता है जब कोऑर्डिनेशन बिगड़ जाता है, कोऑर्डिनेशन मतलब जो उनका एक क्रम होता है, लोग होते हैं वो इधर उधर हो गए, तो कोऑर्डिनेशन जब एक बार बिगड़ बिगड़ जाता है तो सेना क्या होती है, अव्यवस्थित हो जाती है और वो हार जाती है एक तरह से, क्योंकि कमजोर हो जाती है सेना। अब जैसे ही एक झमाझम वाला इसने क्या किया, इधर से बम से मतलब तोपों से हमला करना शुरू किया। इधर और सारे लोग थे, वो तो भैया बाबर के इधर थे कुछ लोग, और बाबर ने फिर पीछे से अपने तेज तरार घोड़ों को भेजा। ऐसा लगा कि भैया बाबर की सेना बहुत है, बाबर की सेना बहुत है। बहलो जो इब्राहिम लोदी है इसकी सेना का मनोबल कम हो गया एक तो ऊपर से, और एक तोप का गोला गया वो इब्राहिम लोदी के पास में जाकर के फट गया, इब्राहिम लोदी मर गया। बोले कि एक और यहाँ पर घटना हो गई। अब पता चला जैसे भैया इब्राहिम लोदी मर गया वैसे ही अफवाह फैल गई भैया कि क्या हो गया भैया, हम हार गए हार गए हार गए। तो वो वो चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इस तरह से बाबर है वो जीत गया। इतनी कम सेना, पंद्रह हजार की सेना, दूसरी तरफ एक लाख की सेना, फिर भी बाबर है क्या हो गया, जीत गया। इसी तरह से आप लोग घबराए नहीं कि हमारे पास में अभी इतना इतना सिलेबस हमको पढ़ना है, इतना सिलेबस अभी हमको पढ़ना है और पेपर आने वाला है। आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। ताबड़तोड़ हमला करिएगा एकदम जाकर के पेपर में, और कॉन्फिडेंस रखिएगा। कॉन्फिडेंस लूज हुआ, जैसे कि इब्राहिम लोदी है, उसका क्या हो गया, इब्राहिम लोदी की सेना का कॉन्फिडेंस लूज हो गया, वो क्या हो गई, हार गई। लेकिन दूसरी तरफ बाबर की सेना का कॉन्फिडेंस बहुत हाई था, इसलिए वो क्या हो गई, जीत गई। तो कॉन्फिडेंस हाई रखिएगा जिससे आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। आप डिमोरलाइज होकर के जाएंगे, अरे ऐसी पड़ेगी, हल्के हल्के क्वेश्चन और गलत होंगे, तो ऐसा नहीं करना है। आप लोग पचासी क्वेश्चन तो सही करना है। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो बाबर तो जीत जाता है, लेकिन बाबर जीत जाता है, <laughs> बाबर को अच्छा लग जाता है भारत। भारत में वो जब वो आता है और यहाँ पर पानीपत जो होता है, इस पानीपत में दिल्ली के पास में पानीपत है, पानीपत में युद्ध करता है। अब बाबर कहता है यार यहाँ तो बड़ा सोना चांदी है, बड़ा ही बाई बाई हो रही है, और हमने एक लाख की सेना को हरा दिया, पंद्रह हजार की सेना हमारी थी, हमने एक लाख की सेना को हरा दिया, हमारे तो लोग हमको सोच रहे कहते प्रभु समझ रहे हैं यहाँ पर। बोले यहाँ पर यार उधर तो हमारा कोई पूछता नहीं था, उधर तो हम खच्चर थे, एकदम गधा थे, इधर तो क्या है हम एकदम बब्बर शेर हैं। बोले अपने इधर ही रुक जाते हैं। फिर वो भारत से गया ही नहीं, भारत से नहीं गया। तब देखिए राणा सांगा है, उसके कान खुल गए। बोले कि यार राणा सांगा वो है यार, हम तो सोचे यार ये तो बाबर है, भैया हमला उमला करके लूट लाट के चला जाएगा, ये तो खुद ही इधर शासन स्थापित करने में लग गया। तो आपको देखने को मिलेगा राणा सांगा था, ये सोचा मैं तो बाबर को चुटकियों में हरा दूंगा, ये चुटकियों में हरा दूंगा। राणा सांगा गया, बोले कि चल बेटा आजा, चल तु, तुझे मैदान में देखते हैं। बाबर भी बोला, बाबर एक तो और भी जीता जाता, जीत गया था। अब जीतने से क्या हुआ, उसकी पावर और बढ़ गई ना। अब तो वो अपने सेना को और खिलाया पिलाया, बोला कि देखो यार इतनी बड़ी सेना को हम हरा दिए तो राणा सांगा को काहे नहीं हरा देंगे। और धन संपदा भी उसको मिल गई और सपोर्ट भी मिल गया, और साथ में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी सेना भी हो गई। तो आपको देखने को मिलेगा खानबा का युद्ध होता है। खानबा का युद्ध बाबर और राणा सांगा के बीच में होता है। राणा सांगा की जो सेना थी वो भी बहुत विशाल सेना थी, बहुत विशाल सेना थी। बाबर की सेना फिर से छोटी सामने, लेकिन बाबर के पास आधुनिक हथियार थे, बम गोला बारूद थे। यही बम गोला बारूद का उपयोग करके राणा सांगा की सेना को भी ये पराजित कर देता है। वैसे राणा सांगा बहुत अच्छे से लड़े, लेकिन ये भी क्या हो जाते हैं, हार जाते हैं। अब बाबर था, जीत गया। बाबर के और सीना चौड़ा हो गया, बोले कि और कॉन्फिडेंस आ गया इनके अंदर, बोले कि अच्छा। फिर आपको देखने को मिलेगा इधर चंदेरी का युद्ध भी होता है। चंदेरी का युद्ध है और बाबर और जो मेदिनी राय होता है इनके बीच में होता है। अब देखिए आपको देखने को मिलेगा मेदिनी राय के साथ में जब युद्ध होता है, इस समय बहुत बड़ी सेना होती है, बहुत बड़ी सेना होती है। बाबर की सेना युद्ध करते करते थक भी चुकी होती है, थक भी चुकी होती है। अब वो कहते हैं यार हम ये कहाँ थे, ये सब अफगानी थे। अब ये सोचो कि उधर से अब इधर आकर के लड़ रहे थे, अब लड़ रहे थे सब बीबी बच्चों से महीनों महीनों दूर, महीनों महीनों बीवी बच्चों से दूर सभी सैनिक। अब कह रहे भैया अब हम कितने कितने महीनों तक यहाँ, कितने सालों तक अपनी बीवी बच्चों से दूर रहेंगे, अब उनकी याद आने लगी है, अब उनकी याद आने लगी है, अब हम नहीं लड़ना चाहते हैं, इसे तो ये युद्ध कभी खत्म ही नहीं होगा। अब बाबर तो कहता था, बाबर सोच रहा था मैं तो यहीं बसने की, और ये तो भैया बीवी बच्चों से सब दूर। तो बाबर के सामने एक चुनौती थी और बाबर की सेना भी लड़ते लड़ते थक चुकी थी, कई महीनों से युद्ध चल रहे थे। तो बाबर ने कहा हमको ये जीतना ही जीतना है, अगर हम ये युद्ध हार गए तब हम यहाँ पर शासन स्थापित नहीं कर पाएंगे। तो उसने क्या किया, यहाँ पर जिहाद का उपयोग किया। अब युद्ध में जिहाद का उपयोग होने लगा। अभी तक युद्ध में धर्म का उपयोग नहीं किया जाता था। बाबर ने ही युद्ध के अंदर धर्म का उपयोग करना प्रारंभ किया। बोले कि ये लड़ाई मैं खुद के लिए नहीं, जिहाद के लिए लड़ रहा हूँ, धर्म के लिए लड़ रहा हूँ, अल्लाह के लिए लड़ रहा हूँ। अरे तू अल्लाह के लिए क्या लड़ेगा, अल्लाह के लिए कोई लड़ सकता है क्या? अल्लाह ने तो सभी को बनाया, तो ऐसा भाई तुम अल्लाह के लिए कैसे लड़ सकते हो? तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी।
अब देखिए यहाँ पर इसने जिहाद का उपयोग कर दिया भाई इसने। अब जिहाद का उपयोग कर दिया तो लोगों के अंदर क्या आ गया, कॉन्फिडेंस आ गया एकदम, बोले कि नहीं अब हम लड़ेंगे, हम जिहाद के लिए काम करेंगे। और साथ में आप लोग देखने को मिलेगा कि इसे जो आ, मालवा है वहां से भी इसको बहुत ज़्यादा लाभ हुआ था, जो ये मालवा से भी इसको क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा लाभ हुआ था। और यहाँ पर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा मेदिनी राय है ना, तो मेदिनी राय के साथ में जब युद्ध हो रहा था ये चंदेरी का, यहाँ पर ही जो महिलाएं थी, जो महिलाएं थी वो सामूहिक रूप से वो व्रत रखी थी, मतलब जौहर व्रत रखी थी कि अगर हमारे पति लोग हार गए तब हम सामूहिक रूप से सती हो जाएंगे। तो सामूहिक सती के यहाँ पर साक्ष्य भी मिलते हैं। जौहर व्रत महिलाओं ने रखा था और फिर भाई देखो ये ये बाबर जीत गया था, तो ये महिलाओं ने क्या किया था, सामूहिक रूप से फिर जौहर किया था। ये चीज मतलब सती हो गई थी, आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये, ये जो घाघरा का युद्ध हुआ था ये मतलब बाबर और जो अफगान थे उनके साथ में हुआ था। ओके, ये चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए इधर मैंने यहाँ पर बताया, इस वजह से सिंध से लेकर के पश्चिम बंगाल तक, हिमालय से लेकर के ग्वालियर तक क्या हो गया था, विस्तार हो गया था। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। और देखिए अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कुछ फैक्ट्स की, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर ये तुजुक ए बाबरी, तुजुक ए बाबरी बाबर ने अपनी आत्मकथा लिखी थी। तुजुक ए बाबरी में मतलब अपनी आत्मकथा लिखी थी और ये, ये, ये तुर्की में वैसे लिखी गई थी। ओके, ये किस में लिखी थी, तुर्की में लिखी गई थी। फिर बाद में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये अंग्रेजी में इसका अनुवाद किया गया था, बेबरिज के द्वारा इसका अनुवाद इंग्लिश में किया गया था बाद में। इसी तरह से इसने उपाधि भी, जब ये काबुल पर कब्जा किया था तब इसने पादशाह, बादशाह नहीं पादशाह की इसने उपाधि ग्रहण की थी। और खानबा का जब इसने युद्ध जीता था तो इसने गाजी की उपाधि धारण की थी। गाजी का मतलब क्या होता है, योद्धा, और साथ में जो धार्मिक व्यक्ति होता है वो। ओके, तो मतलब एक तरह से धर्म की रक्षा करने वाला व्यक्ति। ओके, तो उसी को गाजी की उपाधि धारण की थी, मतलब इस इस्लाम का रक्षक। और कलंदर भी फिर बाद में इसने अपने आप को बोला था। ओके, तो ये चीज़ है, आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा फिर बाद में इसकी 26 दिसंबर 1530 को इसकी मृत्यु हो जाती है। जब इसकी मृत्यु होती है तो इसे आगरा में दफनाया जाता है। आगरा में देखिए एक आराम बाग होता है, नूर अफगान एक एक जगह है जो आराम बाग आप लोगों आराम बाग में जो आप लोगों को देखने को मिलेगा वहां पर ही इसको दफनाया जाता है। लेकिन बाद में इसको काबुल ले जाया जाता है, बाद में इसको काबुल ले जाया जाता है, फिर काबुल में इसको दफनाया जाता है। तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। इस तरह से बाबर का चैप्टर तो क्लोज हो जाता है। <clears throat> फिर बाबर का बेटा हुमायूं आता है। अब हुमायूं आता है, हुमायूं के सामने बहुत सारी समस्याएं होती हैं। हुमायूं के सामने बहुत सारी समस्याएं होती हैं। देखिए हुमायूं की जो माँ होती हैं वो महाम सुल्तान आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इसका जो काल है दो बार में देखने को मिलेगा, एक 1530 से 40 के बीच में, फिर 1540 से 55 के बीच में यहाँ पर शेरशाह सूरी आ जाता है। फिर उसके कुछ उत्तर उत्तराधिकारी भी देखने को मिलेंगे क्योंकि शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाती है। देखिए अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर हम लोग बात करें कि यहाँ पर अनेक समस्याएं इसके सामने थी, मतलब हुमायूं के सामने क्या थी, बहुत सारी समस्याएं थी। कौन सी समस्याएं, कुछ आंतरिक समस्याएं भी थी, कुछ बाह्य बाह्य समस्या जैसे कि शेर शाह सूरी सिर दर्द बना हुआ था। वही आंतरिक समस्याएं बहुत थी। इसके जो भाई थे उनकी भी महत्वाकांक्षाएं बहुत थी कि भाई हमको गद्दी मिलनी चाहिए, हमको गद्दी मिलनी चाहिए। जैसे कि अस्करी देखने को मिलेगा, हिंदाल देखने को मिलेगा, कमरान देखने को मिलेगा, ये सब चाहते थे भैया हमको हमको गद्दी मिले। ये आपस में ही सब लड़ते मरते रहते थे। आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो देखिए इसको बहुत सारे युद्ध भी करने पड़े, आप लोगों को देखने को मिलेगा। कुछ को ये जीता भी, आपको देखने को मिलेगा। कालिंजर का युद्ध ये 1531 में आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर प्रताप रुद्रदेव हैं, उनके साथ में ये लड़ा था, फिर जीत गया था। चूनार का युद्ध शेरशाह से लड़ा था, ये जीत गया था 1532 में। गुजरात का युद्ध ये बहादुर शाह से लड़ा था, ये भी जीत गया था, ये भी 1532 में। ये हार गया था कुछ में, जैसे कि चौसा का युद्ध है उसमें हार गया था। चौसा के युद्ध में जब ये लड़ रहा था ना, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो जो चौसा के युद्ध जब ये लड़ रहा था, यहाँ पर ही जो शेर शाह की उसने उपाधि ग्रहण की थी। अगर हम लोग बात करें, देखिए जो शेर शाह सूरी है उसने शेर शाह की उपाधि यहाँ पर ही ग्रहण उपाधि ग्रहण की थी चौसा के युद्ध में। देखिए चौसा के युद्ध में जब ये हुमायूं लड़ रहा था तो हुमायूं है वो जब हारने लगा तो वो अपनी जान बचाने के लिए ये कर्मनासा नदी के तट पर लड़ा जा रहा था, ये युद्ध युद्ध लड़ा जा रहा था, तो उसी नदी में एक क्या हो जाता है, अपनी जान बचाने के लिए कूद जाता है। ये जो हुमायूं होता है नदी में कूद जाता है। फिर यहाँ पर जो मिस्ती होते हैं वही मिस्ती इनकी जान बचाते हैं, मतलब वो एक नाव पर जा रहे होते हैं मिस्ती, तो वही इनकी जान बचा लेते हैं, हुमायूं की जान बचा लेते हैं। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर दूसरे नंबर पर एक कन, कन्नौज और बिलगांव का ये जो युद्ध होता है पंद्रह सौ चालीस में, तो यहाँ पर जो शेरशाह सूरी होता है ये फिर से क्या होता है, यहाँ पर जीत जाता है। और फिर हुमायूं को बेचारे को जब वो दोबारा से हार जाता है तो हुमायूं को बेचारे को जाना पड़ता है पंद्रह साल के लिए। पंद्रह साल के लिए वो फारस चला जाता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी बीच जब ये मतलब युद्ध हार करके जब जाता है पंद्रह साल के लिए बाहर जाता है अपनी दोबारा से शक्ति को इकट्ठा करने के लिए, दोबारा से मजबूत होकर के अपना शासन स्थापित शासन लेने के लिए जब ये जाता है, इसी बीच में आप लोग देखने को मिलेगा कि अकबर जामी जो हैं उन्हीं की जो अकबर जामी की जो पुत्री होती हैं जो हमीदा देखने को मिलेंगी, उन्हीं से हुमायूं का विवाह हो जाता है। और जो हमीदा है इन्हीं से क्या होता है, अकबर अकबर का जन्म होता है, जो आप लोगों को देखने को मिलेगा आगे हुमायूं के बाद अकबर ही शासक बनता है जाकर के। ओके, तो जो हमीदा होती हैं वो अकबर को जन्म देती हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर ही हुमायूं फिर आता है, जो मच्छीवाड़ा का युद्ध करता है। मच्छीवाड़ा का युद्ध करने के बाद अपना शासन है दोबारा से प्राप्त कर लेता है। मच्छीवाड़ा के युद्ध के बाद दोबारा से अपना शासन प्राप्त कर लेता है। देखिए मैंने यहाँ पर एक स्टोरी बताई है, जैसे कि मतलब शेरशाह सूरी है वो जाता है फिर किस प्रकार से अपनी जो शक्ति है उसको इकट्ठा करता है। तो वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर इस तरह से बताई हैं जो आप लोगों को इतनी जानने की आवश्यकता नहीं है। देखिए जब आप लोगों को देखने को मिलेगा हुमायूं है, हुमायूं अपनी शक्ति इकट्ठी करने के बाद, मजबूत होने के बाद दोबारा से अपना शासन लेने के लिए आता है। तो आपको देखने को मिलेगा 1545 में आता है और आकर के युद्ध करता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि उसको कांधार, काबुल और कांधार है पहले जीत लेता है, डायरेक्ट आकर के हमला नहीं कर देता है। पहले वो कुछ कुछ क्षेत्रों को जीतता है, कुछ कुछ क्षेत्रों को जीतने के बाद अपनी शक्ति को और ज्यादा बढ़ाता है, फिर जाकर के कहता है मैं डायरेक्ट जाकर के फिर मैं हमला करूंगा। जो इब्राहिम लोदी के जो, जो भी मतलब जो उत्तराधिकारी हैं उनको हराने के बाद मैं भैया अपना शासन प्राप्त कर लूंगा। ओके, तो सिकंदर शाह उस समय होता है, सिकंदर शाह सूर होता है, उसको इसको हराना होता है। इसी तरह से पंद्रह सौ चौवन में पेशावर का युद्ध करता है आकर के, और पेशावर का युद्ध करने के बाद, क्योंकि देखिए पेशावर का जो युद्ध होता है बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र होता है, समझ लीजिए इसको जिसने जीत लिया उसने इंडिया को जीत लिया। और फिर देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि 1555 में ये युद्ध करता है आकर के, 1555 में युद्ध करता है और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो लाहौर है उस पर कब्जा कर लेता है। और फिर कुछ महीने के बाद में फिर से 1555 में ही जो मच्छीवारा का युद्ध है वो करता है। मच्छीवारा के युद्ध में आप लोग देख सकते हैं कि इधर जो अफगान है और जो मुगल होते हैं उनके साथ में मिलकर के युद्ध करता है और ये जीत जाता है। ओके, और फिर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए अब जो पंजाब तक आ गया, समझ लीजिए जो पंजाब तक आ गया, जो पंजाब तक आ गया वो समझ लीजिए सारे क्षेत्र को ही लगभग में जीत लिया। अब आप लोगों को देखने को मिलेगा फिर उसके बाद में जो सिरहिंद का युद्ध करता है, सिरहिंद का जो सिरहिंद का युद्ध होता है ये ऐसा ही होता है, मतलब ये जाता है तो वहां, वहां पर जाकर के ऐसे छोड़ दिया जाता है, ये शासन यहाँ पर इसको फिर से मिल जाता है। ये जो इम्पोर्टेंट जो युद्ध होता है वो मच्छीवारा का ही होता है, क्योंकि मच्छीवारा के बाद में ही इसको मतलब वो अपना शासन इसको मिल जाता है समानता, लेकिन इसको लास्ट थोड़ी सी जोर और लगाना पड़ता है सिरहिंद में, तब जाकर के इसको अपना शासन मिलता है जाकर के। तो इस तरह से ये जो कालक्रम है वो चलता है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर अफगान वंश की, थोड़ी सी अगर हम लोग बात बात करें, ओके, अगर हम लोग थोड़ा सा अफगान वंश की बात करें तो जो शेर शाह शेर शाह सूरी होता है वो अपना शासन स्थापित करता है। अगर हम लोग इसकी बात करें शेर शाह सूरी की, 1540 से 45 के बीच में इसका शासन रहता है, मतलब शेर शाह सूरी और इसके जो उत्तराधिकारी होते हैं उनका शासन होता है। प्रारंभिक जीवन की बात करें तो देखिए जो प्रारंभिक जीवन जो होता है इसका, बचपन में नाम जो शेर शाह सूरी होता है, बचपन में इसका नाम फरीद होता है। पूर्व में अगर हम लोग बात करें, देखिए इसके जो पिता होते हैं वो एक जागीरदार एक तरह से देखने को मिलेंगे। पिता जो होते हैं वो एक जागीर का कार्य करते हैं और जो ये होता है ना, ये बाबर की सेना में कार्य करता है, मतलब शेर शाह सूरी होता है पहले बाबर की सेना में जाकर के कुछ दिन कार्य करता है, जाकर के बोले कि चलो मैं भी जाकर के स्किल डेवलप करता हूँ जाकर के, तो ये थोड़े दिन जाकर के बाबर के साथ में भी मतलब युद्ध करता है जाकर के उनके साथ में सैनिक के रूप में।
आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर निर्णायक युद्ध भी इसने बहुत सारे किए, जैसे कि पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध, 1540 में कन्नौज का युद्ध, बलूचों को भी इसने समाप्त किया था, ग्वालियर और मा, मालवा है उसको भी इसने जीत लिया था। और ये 1545 में देखिए जो कालिंजर के युद्ध में एक गोला फट जाता है इसके पास में आकर के, इसी कालिंजर के युद्ध में ही जो इब्राहिम लोदी होता है, सॉरी शेर शाह सूरी होता है, इस शेर शाह सूरी की मृत्यु हो जाती है। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। देखिए अगर हम लोग बात करें यहाँ पर जो शेर शाह सूरी है इसके बहुत सारे उत्तराधिकारी आते हैं, लेकिन ये उत्तराधिकारी उतने ज़्यादा सक्षम नहीं आप लोगों को देखने को मिलेंगे, उतने ज़्यादा सक्षम नहीं देखने को मिलेंगे, ये थोड़े थोड़े समय के लिए बताते हैं। जैसे शेर शाह की तरह ये उतने ज़्यादा सशक्त नहीं होते हैं। देखिए आप लोग देखने को मिलेगा एक इस्लाम शाह आता है, ये जो अपनी राजधानी है ये आगरा से ग्वालियर ट्रांसफर कर देता है और जो मुस्लिम कानून है उसको एक तरह से संहिताबद्ध कराता है, मतलब कोड ऑफ कंडक्ट एक तरह से बनाता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से फिरोज शाह सूर आता है, ये भी कुछ समय के लिए आता है। फिर मोहम्मद आदिल शाह सूर आता है। इसी समय देखिए हे, हेमू का भी उदय होता है। ये कौन होता है? रेवाड़ी का जो बैस होता है, और बाद में आप लोग देखने को मिलेगा ये सेनापति बन जाता है जा करके। तो इसका हेमू का युद्ध होता है जो आगे सिरदर्द भी बनता है जा करके। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इब्राहिम शाह सूर आता है और इब्राहिम शाह सूर के बाद में सिकंदर शाह सूर आता है। सिकंदर शाह सूर है, इसी के साथ में मतलब जो हुमायूं होता है उसको सिकंदर सिकंदर शाह सूर को ही हराना पड़ता है और सिकंदर शाह सूर वैसे ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, ज़्यादा सशक्त नहीं होता है। तो शेर शाह सूरी की तरह मतलब ये सशक्त नहीं होता, इस वजह से इसको हराना भी आसान होता है। तो हुमायूं को मौका भी मिल जाता है। तो 1555 में जो मच्छी मच्छीबाड़ा का जो युद्ध होता है तो वहां पर हुमायूं आकर के हमला करता है, मतलब हुमायूं के साथ मच्छीबाड़ा का युद्ध होता है और इसको हराने के बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर हुमायूं दोबारा से अपना शासन प्राप्त कर लेता है, दोबारा से शासन प्राप्त कर लेता है। तो फिर से मुगलों की यहाँ पर स्थापना हो जाती है। तो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। तो देखिए इस तरह से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 1556 में जो दीन पन्हा में इसकी मृत्यु हो जाती है, मतलब जो एक लाइब्रेरी होती है उसी में पैर फिसलने से मृत्यु हो जाती है बेचारी हुमायूं की, आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर इसकी मृत्यु के बाद में अकबर आता है। अब देखिए जब हुमायूं है, देखिए इसकी किस्मत कितनी बेकार बेचारी की, 55 में आकर के जैसी जीत पाया मुश्किल से, और 55 के बाद में 56 में इसकी मृत्यु हो जाती है। हुमायूं पहले तो बेचारे 15 साल ऐसे भटकता रहा, इधर उधर भटकता रहा, जैसे दोबारा से गद्दी मिली, दोबारा से गद्दी मिली तो बेचारा बोले चलो मैं जाकर के पुस्तकालय में थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ। जाकर के पुस्तकालय में पढ़ने गया, सीढ़ी से पैर फिसल गया, अब उतने में मर गया बेचारा। तो इतनी किस्मत बेकार थी, इतनी मेहनत करने के बाद पानी फिर गया। फिर देखिए अकबर आता है। अकबर 1556 से 1605 के बीच में शासनकाल होता है। प्रारंभिक जीवन की बात करें तो देखिए जब हुमायूं की मृत्यु होती है तो हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर बहुत छोटा होता है। प्रारंभिक जीवन की बात करें तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा अक्टूबर 1542 का जो समय होता है, इस समय ए, मतलब अकबर का जन्म होता है। अमरकोट के जो शासक बीर साल के यहाँ इनका जन्म होता है। ओके, क्योंकि हुमायूं का उस समय कोई ठिकाना नहीं था ठीक से, तो इन्हीं के यहाँ क्या होता है, जन्म होता है अकबर का। और इनकी देखिए जब हुमायूं की मृत्यु होती है, जब हुमायूं की मृत्यु होती है तो उस समय अकबर क्या होता है ना, पंजाब में गुरदा जो गुरदासपुर आप लोगों को देखने को मिलेगा, गुरदासपुर जिले में उधरी कालानौर का युद्ध लड़ रहा होता है। यही जो कालानौर का युद्ध होता है तो वहां पर ही पता चलता है भैया तुम्हारे पिताजी तो गुजर गए। जब तुम्हारे पिताजी गुजर गए तो अनन फनन में जल्दी ही जल्दी में अकबर की ताजपोशी कर दी जाती है। वो उस समय आप लोगों को देखने को मिलेंगे राजधानी में नहीं होते हैं, बाहर ही होते हैं, वहां पर ही इनकी ताजपोशी कर दी जाती है। गुरदासपुर में जो पंजाब में है वहां पर ही ताजपोशी कर दी जाती है अकबर की। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए जो सिकंदर सूर होता है वो सोचता है, सिकंदर सूर सोचता है कि भाई अब मैं शासन ले सकता हूँ, मौका मिल गया है क्योंकि अकबर तो बहुत छोटा सा है, अब मैं यहाँ पर अपना शासन ले सकता हूँ। तो देखिए वो यहाँ पर एक तरह से हमले का प्लान बनाता है क्योंकि भाई इसको अब पंजाब से अपनी राजधानी भी आना था। अब आप लोगों को देखने को मिलेगा देखिए फिर पानीपत का द्वितीय युद्ध होता है। पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर के समय होता है, मतलब बाबर जब आक्रमण करता है करके। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि पानीपत का द्वितीय युद्ध होता है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि जो 1556 में युद्ध होता है, क्योंकि देखिए पंजाब से अभी इन्हें अपनी राजधानी जाना होता है, तो ये सोचता है भैया मैं रास्ते में हटा दूंगा तो हमको क्या मिल जाएगी, हमको क्या मिल जाएगी, ताजपोशी मिल जाएगी। और अकबर क्या होता है, बहुत छोटा होता है। तो एक तरफ आप लोग अकबर के तरफ से बैरम खां जो सेनापति होता है, जिसके संरक्षण में अकबर होता है, तो बैरम खां एक तरफ होता है लड़ने के लिए, दूसरी तरफ आप लोगों को देखने को मिलेगा हेमू होता है जो अफगान सेनापति देखने को मिलेगा। इन दोनों के बीच में युद्ध होता है, बैरम खां है इसमें जीत जाता है, बैरम खां जीत जाता है। तो बैरम खां का यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रभुत्व होता है, मतलब सेनापति के संरक्षण में ही शासन चलता है। 1556 से 60 तक, मतलब लगभग में चार साल का जो शासन होता है, इस समय अकबर बहुत छोटा होता है, सेनापति ही मुख्य में आ जाता है, क्योंकि देखिए सेनापति के नेतृत्व में ही ये युद्ध जीता जाता है और सेनापति का संरक्षण होता है, तो सेनापति का प्रभुत्व इधर ज्यादा होता है। सेनापति के प्रभुत्व के कारण इसे मतलब सेनापति शासन के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर अकबर वही करता है जो भाई ये सेनापति बोलते हैं। लेकिन फिर जैसे जैसे अकबर थोड़े से बड़े होते हैं, अकबर थोड़े से बड़े होते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि जो अकबर होते हैं वो अपनी मम्मी का कहना बहुत मानते हैं। तो जो महामंगना होती है ना, उनका एक तरह से वर्चस्व हो जाता है यहाँ पर। जो महामंगना कह देते हैं वही अकबर करते हैं। इसी वजह से जो 1560 से 1564 का काल का काल में जो शासन चलाया जाता है उसको पेटीकोट शासन के नाम से जानते हैं। आप लोग ऐसा मत समझिएगा पेटीकोट शासन हमने नाम दे दिया, नहीं, इसको बोला ही जाता है पेटीकोट शासन, क्योंकि एक महिला के प्रभुत्व में चलाया जा रहा था, वर्चस्व में चलाया जा रहा था, क्योंकि अकबर थे वो जो मम्मी कहती थी वही ये करते थे, इसी वजह से इसको पेटीकोट शासन के नाम से जाना जाता है। अगर हम लोग बात करें फिर जो अकबर है, अकबर बहुत सारे फिर युद्ध करते हैं जाकर के, विजय होते हैं जाकर के, वो अभी हम लोग नीचे देखेंगे, अभी हम नीचे लिखे हैं। अब देखिए अकबर हो जाते हैं बड़े, वो कहते हैं यार मम्मी जो कहती है भाई हम नहीं करेंगे, अब हम बड़े हो गए, अब हम जो हम कहेंगे वो होगा। तब वो सारा शासन है वो अपने हाथ में ले लेते हैं। तो आप लोग देखने को मिलेगा। अगर हम नीतियों की बात करें तो देखिए अकबर ने राजपूतों से मित्रता का आ, मित्रता का हाथ बढ़ाया आगे, साथ में धार्मिक नीति भी इनकी अच्छी थी। आपको बजह अल बजूद है, मतलब बजहद अल बजूद की जो रणनीति है वो अपनाई थी, मतलब इसमें सभी धर्मों में विश्वास करने की इन्होंने बात की थी। जजिया है, दास प्रथा है, इस प्रकार के जो टैक्स हैं उनको खत्म कर दिया था। इसी तरह से जो विधवा महिलाएं होती हैं तो विधवा महिलाओं के लिए यहाँ पर कानूनी अधिकार दिए गए थे कि भाई उनके भी अधिकार हैं। साथ में जो विवाह है उसकी आयु भी निर्धारित की गई थी, जहां मेल है उनके लिए 16 वर्ष, फीमेल है मतलब महिलाएं हैं उनके लिए 14 वर्ष है वो निर्धारित की गई थी। और उम्र दराज महिलाओं के साथ में शादी की निंदा की थी इन्होंने, साथ में जो सती प्रथा है उस प्रथा को समाप्त किया था। ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। देखिए इन्होंने साम्राज्य विस्तार भी किया, जैसे कि 1561 में इन्होंने मा, मालवा पे जाकर के अकबर ने मालवा पे जाकर के आक्रमण किया। तो ये चीज़ आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर बाज बहादुर के साथ में बाज बहादुर के साथ में युद्ध किया गया था। फिर बाद में ये बाज बहादुर क्या हो जाता है, हार जाते हैं। फिर देखिए यहाँ पर रूपमती इनकी जो पत्नी होती हैं वो जाकर के जौहर कर लेती हैं। इसी तरह से 1561 में चूनार के किला किला जो होता है चूनार का किला, उसको भी ये जीत लेते हैं। और 1564 में डेट आप लोगों को याद रखने की आवश्यकता नहीं, क्रम याद याद रखना चाहते तो याद रख सकते हैं। गोंडाना का किला है उसको भी जीत लेते हैं। यहाँ पर देखिए दुर्गावती होती हैं, ओके, इसको भी जीत लेते हैं। और इसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा कि पंद्रह सौ बासठ में यहाँ पर आमेर, जो आमेर है वहां पर जाकर के युद्ध करते हैं। यहाँ पर भारमेल होते हैं, उनके साथ में युद्ध कर, करना पड़ता है इनके लिए। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। और यहाँ पर इन्होंने फर्स्ट टाइम, यहाँ पर इन्होंने फर्स्ट टाइम मतलब फर्स्ट टाइम युद्ध की कमान अपने हाथ में ली थी। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। पंद्रह सौ बासठ में ये थोड़ी सी महत्वपूर्ण हो जाती है। इसी तरह से पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में चित्तौड़ के किले पर इन्होंने आक्रमण किया था। और यहाँ पर जो उदय सिंह होते हैं उनके साथ में युद्ध कर, करते हैं, तो उदय सिंह यहाँ पर हारने लगते हैं, तो वो जंगलों में भाग जाते हैं।
और इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा चित्तौड़ के किले पर आक्रमण करने का कारण क्या था, क्योंकि चित्तौड़ का किला था, अगर इस पर जिसने विजय प्राप्त कर ली, समझ लीजिए मध्य राजस्थान उसका हो गया, उसका मध्य राजस्थान का उसको प्रवेश द्वार माना जाता था, जिसका चित्तौड़ के किले पर, चित्तौड़ के किले पर आज भी चित्तौड़ का किला क्या है, बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, सांस्कृतिक दृष्टि से आप लोग कभी देखे होंगे तो वो चीज़ देखने को मिलेगी। और इस चित्तौड़ के किले पर, इस चित्तौड़ के किले पर जब आ, मतलब कब्जा किया था तो वहां पर अकबर ने एकदम कत्लेआम मचाया था, झमाझम वाला कत्लेआम मचाया था, और यहाँ पर फतेहनामा भी जारी किया था। इसी तरह से पंद्रह सौ सत्ता, पंद्रह सौ सत्ताईस में यहाँ पर जो गुजरात में आक्रमण किया था, देखिए गुजरात पर आक्रमण क्यों किया, गुजरात पर आक्रमण इसलिए किया क्योंकि देखिए वो क्षेत्र था वो बहुत ज़्यादा समृद्ध क्षेत्र था और यहाँ से ही विश्व व्यापार ज़्यादा किया जाता था। तो विश्व व्यापार को नियंत्रित करने के लिए साथ में जो समृद्धि है वो ये क्षेत्र बहुत ज़्यादा समृद्ध था, तो यहाँ पर जिसका नियंत्रण होगा उस पर टैक्स वसूली ज़्यादा होगी, राजस्व की प्राप्ति ज़्यादा होगी। और साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर पुर्तगालियों के साथ भी भेंट हुई थी, तो ये चीज़ आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो गुजरात वाला क्षेत्र भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और 1573 में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि फतेहपुर सीकरी है, उस पर जाकर के ये विजय प्राप्त करते हैं। मतलब फतेहपुर जो ये होता है ना, आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो अपनी विजय के लिए फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में है ना, बुलंद दरवाजे का भी निर्माण करते हैं। मतलब अपनी जीत के, जीत का एक तरह से जश्न मनाने के लिए जो बुलंद शहर है उसकी बुलंद दरवाजा है उसका निर्माण कराते हैं। ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। और दाऊद खां, मतलब 1576 में, ये 1576 में जो दाऊद खां है उसको भी पराजित करते हैं और यहाँ से ही अफगान का शासन खत्म हो जाता है। अफगानों का शासन क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। इधर देखिए मैंने कुछ चीज़ें ऐसी ही लिखी हैं, आप लोग इधर भी देख सकते हैं। जैसे दक्षिण भारत में आप लोग देख सकते हैं जो खान देश हैं, यहाँ पर जिसको दक्षिणी प्रवेश द्वार के रूप में भी जानते हैं। और इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि अहमदनगर है, तो अहमदनगर में भी इन्होंने जाकर के एक तरह से समझौता किया था, जो बहादुर शाह हैं उनके साथ में एक संधि की थी। और इसी में आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जो मुगल और मराठे हैं उनके बीच में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका एक दूसरे की आप लोग देखने को मिलेगी। और आगे शासन में भी मराठे हैं वो मुगलों का साथ देते हैं। इसी तरह से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो असीरगढ़ है उस पर आक्रमण किया और ये अकबर का अंतिम आक्रमण था। सो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी से माना जाता है कि अकबर ने एक सोने की चाबी खोल दी थी, मतलब सोने की चाबी खोलना भी इसको बोला था, ये अंतिम आक्रमण था अकबर का। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जैसे कि 1560 से बासठ में जो पर्दा शासन आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं कि आगे जो दास प्रथा है इन्होंने समाप्त की थी। फिर पंद्रह में यहाँ पर यात्रा पर जो टैक्स लगाया जाता था उसको समाप्त कर दिया। फिर पंद्रह में जो जजिया टैक्स लगाया जाता था उसको भी समाप्त कर दिया। पंद्रह में जो फतेहपुर है उसकी स्थापना कराई थी। फिर पंद्रह में आप लोगों को यहाँ पर इबादत खाने हैं उसके निर्माण कराया था। और इसी तरह से पंद्रह में यहाँ पर सभी धर्मों के लिए इस इबादत खाने को खोल दिया था। तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। साथ में जो पशुवध है उसको भी रोका था। इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टोडरमल के कहने कहने पर दहशाला व्यवस्था भी इन्होंने स्टार्ट की थी। तो ये कुछ चीज़ें हैं, आप लोग इसको ध्यान रखना चाहते हो तो रख सकते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। एक जगह पर हमने ऐसी तथ्य आप लोगों को लिखा दिए हैं। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी जो दहशाला व्यवस्था अभी हम आप लोगों को बताए थे वो अभी आएगी, अब थोड़ा सा पेशेंस रखिए। पहले मनसबदारी व्यवस्था समझ लीजिए। मनसबदारी व्यवस्था आप लोगों को क्या देखने को मिलेगी, यहाँ पर देखिए मनसब का अर्थ है एक पद, ओके। समानता ये सैनिक पद होता था, लेकिन जरूरी नहीं है सैनिक पद ही हो, ये सैनिक पद भी हो सकता था, सिविल पद भी हो सकता था और ये अमीरों का पद भी हो सकता था, ओके। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगा। ये क्या है, तो कार्यों का एक समुच्चय देखने को मिलेगा जिसमें ये सभी कार्य इसके अंतर्गत शामिल किए जाते थे, जिनको हम लोग मनसबदार के नाम से जानता था। ये एक फारसी शब्द आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर अब लोग बात करें वेतन की, तो वेतन इनको नगद में दिया जाता था तो उनको नगदीस बोला जाता था, और अगर इन मनसबदारों के लिए जागीर दे दी जाती थी तो इनके लिए जागीरदार बोला जाता था, ओके। मतलब भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था तो उनको जागीरदार बोला जाता था। देखिए जो ये मनसबदारी व्यवस्था थी ना, इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि एक तो जात होता था जो स्टेटस को दिखाता था, दूसरा होता था सवार जिसमें सैनिक और पशुओं की संख्या निर्धारित की जाती थी। ये क्या है व्यवस्था, जैसे कि मानते हैं अगर किसी के लिए जैसे कि सौ जात हैं, सौ जात हैं तो आप लोगों को देखने को मिलेगा उसका स्टेटस दिखाता था कि ये व्यक्ति कौन है। तो देखिए अगर किसी के लिए सौ से पाँच सौ जात जिसके पास में हो गए उसको मनसबदार बोल देते थे, पाँच सौ से पच्चीस सौ जात जिसके पास में होते थे उसको जो अमीर है वो बोल देते थे, और पच्चीस सौ से अधिक जिसके पास में जात होती थी उसको हम अमीर अल उमार बोल देते थे। तो यही चीज आप लोग देखने को मिलेगी। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ, जैसे किसी के पास में तीन सौ जात है तो वो उसका स्टेटस दिखाएगा, तो तीन सौ जात मतलब वो क्या है, मनसबदार है। और यहाँ पे जो तीन सौ संख्या दिखा रहा है ना, इसका मतलब है कि उसके पास में कितने सवार हैं, तीन सौ सवार हैं। सवार का मतलब क्या है, सैनिक और पशु। जैसे उनके पास, उसके पास में कितने कितने सैनिक हैं, तीन सौ सैनिक हैं। ये ये दिखाएगा कि इस मनसबदार के अंडर में मनसबदार की जात अगर तीन सौ है तो उसका स्टेट, स्टेटस कितना है, तीन सौ, यानी कि उसके पास में कितने सैनिक हैं, तीन सौ सैनिक हैं।
और साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि उसके पास में सैनिक हैं प्लस पशु भी तो होंगे, तो घोड़े होंगे। तो घोड़ों के रूप में कितने घोड़े होंगे, क्योंकि दो, एक सवार पर जो मतलब अगर किसी जैसे एक सवार है तो एक सवार में आपको देखने को मिलेगा एक सैनिक होगा और दो पशु होंगे। तो यहाँ पर अगर 300 सैनिक है किसी के पास में तो 600 उसे क्या रखने पड़ेंगे, 600 पशु रखने पड़ेंगे, मतलब 600 घोड़े रखने पड़ेंगे। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसको हम क्या बोलते थे, सवार बोलते थे। समझ गए। तो देखिए ये व्यवस्था थी। जैसे यहाँ पर इस, ये देखने को मिलेगा, मतलब 500 जात का मतलब कितना है, 500 सवार। 300 जात का मतलब क्या है, 300 जात, 300 सवार देखने को मिलेगा। दो सौ, दो हजार जात का देख, मतलब देखने को मिलेगा 2000 सवार देखने को मिलेगा। 1000 जात का मतलब देखने को मिलेगा 1000 सवार देखने को मिलेगा। इसी तरह से 10 का मतलब 10 आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए इसको शुरू किसने किया, शुरू तो इसको अकबर ने किया 1575 में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और जो जहांगीर था ना, उसने क्या किया था, इसमें बदलाव किया था, इस व्यवस्था में बदलाव किया। इसमें देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा दो अस्ता पर एक सैनिक व्यवस्था पहले थी, जहांगीर से पहले दो, दो अस्ता, दो अस्ता का मतलब क्या है, दो घोड़े, दो अश्व, दो घोड़ों पर कितना होगा, एक सैनिक होगा। ओके, ये व्यवस्था पहले चली आ रही थी। तो जहांगीर ने कहा, जहांगीर ने कहा देखिए अगर एक सैनिक है तो उस पर कितने होंगे, दो अस्ता होंगे। लेकिन अगर कहीं पर दो सैनिक हैं तो उसके लिए, उसके लिए सिर्फ तीन अस्ता रख सकते हैं, मतलब तीन अस्ता पर दो सैनिक। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ उसने सवार की संख्या में, मतलब जात की संख्या में वृद्धि नहीं की, जात की संख्या में वृद्धि किए बिना यहाँ पर जो सवार है उसकी संख्या में वृद्धि कर दी, सैनिकों की संख्या में वृद्धि होगी। जैसे मैं आपको बताता हूँ पहले की व्यवस्था में क्या होगा, जैसे अकबर के समय अगर हम बात करें कि यहाँ पर देखिए किसी के पास में सौ, उस, सौ अगर उसका स्टेटस है, जात कितना है, सौ है, तो सौ जात का मतलब क्या है, उसके पास में सौ सैनिक हैं। कितने सैनिक हैं, सौ सैनिक हैं। ओके, अब सौ सैनिक है तो उसको कितने घोड़े रखने पड़ेंगे, मतलब अश्व कितने रखने पड़ेंगे, मतलब दुगने रखने पड़ेंगे, दो सौ घोड़े रखने पड़ेंगे, दो सौ घोड़े रखने पड़ेंगे। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि भाई अब सौ सैनिक हैं, दो सौ घोड़े हैं, तो घोड़ों का भी क्या जाता है, कॉस्ट जाता है, मतलब एक तरह से उनको खिलाना पिलाना होता है, रख रखाव करना होता है, उसका भी पैसा जाता है, तो खर्च क्या ज्यादा होता है। अब जहांगीर था, उसने सैनिकों की संख्या उसको बढ़ानी थी, और सैनिकों की संख्या बढ़ाई लेकिन जात की संख्या नहीं बढ़ाई, स्टेटस नहीं बढ़ाया, यानी कि पैसे नहीं बढ़ाए, और साथ में क्या कर दिया, सैनिकों की संख्या बढ़ा दी। इसने क्या किया कि भाई आप क्या करिए, आप यहाँ पर तीन सौ घोड़े रखिए, तीन सौ घोड़े रखिए।
और यहाँ पर आप 300 घोड़ों पर, क्योंकि देखिए तीन घोड़ों पर कितने सैनिक रख सकते हैं, तीन घोड़ों पर दो सैनिक रख सकते हैं, क्योंकि देखिए अगर युद्ध हो रहा है और युद्ध में एक घोड़ा घायल हो गया तो दूसरा घोड़ा यूज कर सकते हैं ना, मतलब वरना सैनिक क्या रहेगा, ऐसे बैठा रहेगा, बैठा रहेगा, बैठा तो नहीं रह सकता ना, तो वो घोड़ा लेकर के युद्ध करने फिर से चला जाएगा। तो ये चीज देखने को मिलेगी। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर कितने सैनिक होंगे, तो इस हिसाब से 200 सैनिक हो सकते हैं, 200 सैनिक हो सकते हैं। अब आपको देखने को मिलेगा कि देखिए यहाँ पर सैनिकों की संख्या कितनी हो गई, दुगनी। लेकिन आप इधर देखिए घोड़ों की संख्या दुगनी है नहीं, घोड़ों की संख्या वैसे 400 होगी तब 200 सैनिक रखे जा सकते थे, लेकिन यहाँ पर 300 घोड़ों पर ही 200 सैनिक, यानी कि सैनिकों की संख्या डबल कर दी और घोड़ों की संख्या है वो कम कम ही रखी, जिससे खर्चा कम हो गया, खर्चा कम हो गया, लेकिन सैनिकों की संख्या बढ़ गई। सैनिकों की संख्या क्या हो गई, बढ़ गई। वैसे 200 सैनिक रखने पर, अगर ऐसे 200 सैनिक रखने होते तो 200 सैनिक और प्लस इस पर कितने घोड़े रखने होते, 400 घोड़े रखने होते, 400 घोड़े रखने होते। तो इस हिसाब से इधर देखिए और इधर देखिए किधर कॉस्ट ज्यादा है, इधर कॉस्ट ज्यादा हो रही, तो इस वजह से व्यवस्था प्रारंभ की थी। समझ गए आप लोग। तो ये जहांगीर ने ये व्यवस्था की थी। शाहजहां ने इसमें और थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया। शाहजहां ने क्या कर दिया कि देखिए जो मासिक वेतन है उस वो मासिक वेतन है वो इस हिसाब से दिया कि छः छः माह का, आठ माह का, दस माह का, और इसमें सवार की संख्या क्या कर दी, कम करने की बात की गई थी कि भाई देखिए युद्ध का समय नहीं चल रहा, युद्ध का समय नहीं चल रहा तो हम आपको छः माह का वेतन दे देंगे, आठ माह का वेतन दे देंगे, दस माह का वेतन दे देंगे। बोले यार जब तुम इतना वेतन दोगे तो हम कैसे आगे बांटेंगे। तो बोले कि तुम क्या करो, तुम सवार की संख्या कम कर दो। भाई तुम्हारी हम जात में कमी नहीं करेंगे, तुम सवार कम कर दो। तुम्हारी जैसे कि मानते हैं जात एक हजार है, मतलब स्टेटस कितना है, जात कितना है, एक हजार है, तुम्हारे लिए अभी हम छह माह का ही वेतन दिए इस बार, तो ऐसा करो हम तुम्हारा जात नहीं कम करेंगे, मतलब स्टेटस आपका कम नहीं करेंगे हम। जैसे स्टेटस आज आपने देखा होगा, जैसे सिपाही होता है, फिर आप लोगों ने देखा होगा कि उसके ऊपर दरोगा बरोगा होता है, फिर एसपी उसपी होता है, उससे ऊपर होते हैं तो डीएसपी होते हैं, तो उन पर आप देखेंगे स्टार लगे रहते हैं, स्टार लगे रहते हैं, फिर भारत का निशान आ जाता है, तो वो चीज़ आप जो अशोक चक्कर आ जाता है, आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो स्टेटस दिखाते हैं वैसे ही ये सिस्टम होता था। तो बोले जात को तो कम नहीं किया, बोले भैया छः माह का वेतन आपको मिला है तो ऐसा करो तुम थोड़े अभी थोड़े दिनों के लिए, अभी युद्ध वुद्ध का समय नहीं है, ऐसा करो तुम घोड़े और थोड़े से सैनिकों को कम कर दो, जब युद्ध वुद्ध होगा तब उनकी संख्या को बढ़ा देना। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इसी तरह से औरंगजेब था, उसने और कंडीशनल बना दिया इसके लिए, मशरूत जिसको बोलते हैं कंडीशनल। कंडीशनल का मतलब क्या, जब युद्ध होगा तभी तुमको फुल कैपेसिटी में सारी चीजें रखना जरूरी है, जब युद्ध का समय नहीं है तो आप फुल कैपेसिटी में सारी चीजें मत रखो। तो ये औरंगजेब ने व्यवस्था कर दी थी। ओके, तो ये चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
और देखिए नियुक्ति में देखिए जो आ, मतलब जो मनसबदारी व्यवस्था थी, इसमें देखिए जो जो नियुक्ति होती थी वो डायरेक्ट जो बादशाह के नियंत्रण में मीर बख्शी था उसके द्वारा नियुक्ति की जाती थी और ये वंशानुगत नहीं था। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, हस्तांतरणीय आप लोगों को देखने को मिलेगा, लेकिन वंशानुगत नहीं था। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर दाग प्रथा और चेहरा प्रथा पहले की तरह थी, ओके। और यहाँ पर विभिन्न कार्य भी अकबर ने किए थे, तो ये चीज आप लोग देख सकते हैं। देखिए अगर हम लोग बात करें भू राजस्व व्यवस्था की, भू राजस्व व्यवस्था है तो टोडरमल के कहने पर यहाँ पर बंदोबस्त व्यवस्था है उसको प्रारंभ किया था। यहाँ पर बंदोबस्त व्यवस्था है वो मा, माप जोग पर आधारित देखने को मिलेगी, भूमि की प्रकृति पर आधारित देखने को मिलेगी। जो उपजाऊ भूमि है उस पर भैया ज्यादा लगेगा टैक्स, जो उपजाऊ कम है उस पर टैक्स कम लगेगा, ओके। तो देखिए यहाँ पर उत्पादकता और बारंबारता के आधार पर भूमियों को कई श्रेणियों में बांटा, ओके। इसी के लिए जो उत्पादकता और बारंबारता के आधार पर कई भागों में बांटा, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा पोजल भूमि, परती भूमि, चोचर, चाचर भूमि आप लोगों को देखने को मिलेगा, साथ में बंजर भूमि। ये चार प्रकार की भूमियां देखने को मिलेगी। देखिए पोजल भूमि क्या है, पोजल भूमि वो भूमि होती थी जिसमें वर्ष में एक बार खेती की जाती थी, ओके, तो उसको हम पोजल भूमि बोलते थे। परती भूमि क्या है, जो एक वर्ष के बाद एक वर्ष छोड़ करके जिस पर खेती की जाती थी उसको परती भूमि बोलते थे। और इसी तरह से चाचर भूमि क्या होती थी, चाचर भूमि वो होती थी जिसपे दो से चार वर्ष के अंतराल पर कृषि की जाती थी, मतलब एक साल कृषि कर ली, फिर दो से चार साल के लिए उसको खाली छोड़ दिए, फिर उस पर भूमि कृषि कर ली, तो वो चीज़ देखने को मिली। इसी तरह से बंजर भूमि होती थी। बंजर भूमि क्या होती थी, जिस पर पांच वर्ष से ज्यादा के लिए उसको खाली रखा जाता था, फिर उस पर कृषि की जाती थी। तो देखिए इन दोनों के लिए जो चाचर भूमि और जो बंजर भूमि है इसको बैडलैंड के नाम से जानते हैं, और पोजल और परती के लिए यहाँ पर गुडलैंड के नाम से जानते हैं। तो देखिए यहाँ पर कितना टैक्स लगेगा, तो टैक्स लगाने के लिए जो व्यवस्था थी वो आइन ए दहसाला व्यवस्था प्रारंभ की थी। जो आइन ए दहसाला व्यवस्था क्या होती थी, इसमें देखा जाता था दस साल का औसत देखा जाता था। जैसे किसी भूमि पर किसी भूमि पर जो एक हेक्टेयर भूमि, इस एक, एक हेक्टेयर भूमि पर देखा जाएगा कि 10 साल का औसत निकाला जाएगा कि कितना उत्पादन होता है। जैसे किसी साल उत्पादन है वो इस भूमि पर 10 क्विंटल होगा, किसी वर्ष होगा वो 6 क्विंटल होगा, किसी वर्ष होगा 12 क्विंटल होगा, किसी वर्ष 15 क्विंटल होगा, किसी वर्ष 9 क्विंटल होगा। तो औसत निकाला गया कि भैया औसत निकल के आया 10 क्विंटल निकल के आया, फिर 10 टन निकल के आया, तो ये 10 टन क्या होगा भाई, इस तरह से इस पर टैक्स लगेगा। तो इसी को आइन ए दहसाला व्यवस्था बोलते हैं। इसी तरह से अगर हम प्रशासन की बात करें तो प्रशासन है वो केंद्रीकृत और निरंकुश शासक इस काल में देखने को मिलेगा, मुगलों के काल में। साथ में अगर हम बात करें यहाँ पर जो प्रशासन था वो केंद्रीकृत था। केंद्र में <clears throat> जहाँ बादशाह होता था और उसके नियंत्रण में विभाग होते थे जो शासन प्रशासन केंद्र में चलाते थे। प्रांतों में आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रांतीय व्यवस्था थी। इसमें देखिए अकबर के काल में पंद्रह प्रांत थे, जहांगीर के काल में सत्रह प्रांत थे, औरंगजेब के काल में सबसे ज्यादा प्रांत हो जाते हैं, इक्कीस प्रांत हो जाते हैं। ओके, <clears throat> देखिए इसी में आप लोगों को देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पर जो सबदार होता था, जो सॉरी सूबेदार जो होता था वो प्रशासन का कार्य देखता था, दीवान जो होता था वो वित्त का काम देखता था, बख्शी होता था वो सेना का काम देखता था, और यहाँ पर जो यहाँ पर सदर होता था वो न्याय का काम देखता था। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी तरह से अगर हम लोग बात करें यहाँ पर जो जिला होता था तो जिले में पांच अधिकारी होते थे, और परगना होता था इसमें तीन अधिकारी होते थे, ग्रामीण में दो अधिकारी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इस प्रकार की व्यवस्था आप लोगों को देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर खत्म हो जाता है। अभी आप कहेंगे देखिए औरंगजेब तो रह गया है, तो देखिए जो जहांगीर है, औरंगजेब है, ये शाहजहां है, इसके बारे में हम लोग जब आधुनिक भारत पढ़ेंगे तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो देखिए बहुत ही जल्दी आप लोगों का लेक्चर खत्म हो गया। आधुनिक भारत में इतना ही आपको देखना था, और इसका जो कुछ पार्ट है वो हम आधुनिक भारत के साथ में देखते हैं, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन होता है वहां से हम लोग एक सिनेरियो बना करके चलते हैं, तो वो चीज़ आप लोगों को कल देखने को मिलेगी। तो चलिए आज के लेक्चर यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। हम लोग मिलते हैं कल, कल आप लोगों का लास्ट लेक्चर होगा। आप लोग लाइक शेयर दबा करके करते रहें।